लॉग आउट कर दूँ?
इसमें याद नहीं मेरे को यार,
लॉग आउट कर दूँ फिर लॉगिन नहीं होगी पासवर्ड वगैरह।
मुझे याद नहीं है लेकिन इसका मामला।
तो फिर मैं लॉग आउट कर दूँगा दिक्कत हो जाएगी।
हाँ तो लॉग आउट मत कर फिर, किसी और में चलवा देना यार, नहीं चलवा।
करवाऊँगा स्टार प्लस मैडम करवाएँगी।
हेलो, जल्दी से आप लोग कनेक्ट हो जाइए। आप लोग जल्दी से जल्दी कनेक्ट, जितनी जल्दी से जल्दी कनेक्ट हो जाएँगे उतना ही आपके लिए भी बेहतर रहेगा और मेरे लिए भी। सो, दोस्तों, इससे पहले जो हम लोगों ने बैक बॉन्डिंग की एप्लीकेशंस पढ़ी, उसमें हम लोगों ने डिस्कस किया कि किस तरह से बैक बॉन्डिंग बॉन्ड ऑर्डर्स को करती है, किस तरह से बॉन्ड ऑर्डर्स को बढ़ा देती है, किस तरह से बॉन्ड लेंथ को घटा देती है, हम लोगों ने चर्चाएँ की। तीसरी एप्लीकेशन हम लोगों ने बताया शेप, हाइब्रिडाइजेशन, बॉन्ड एंगल्स को किस तरह से बदलती है, उनके साथ क्या खिलवाड़ होते हैं, ये सब हम लोगों ने देखा।
वही का दो।
फिर उसके बाद चौथे एप्लीकेशन में मैंने बताया कि बैक बॉन्डिंग किस तरह से लेविस एसिडिटी को घटा देती है, क्योंकि वो वैकेंट ऑर्बिटल होता है, उस वैकेंट ऑर्बिटल में हमें दरकार है कि वो वैकेंट ही रहे। लेविस एसिडिटी कहती है कि वैकेंट ऑर्बिटल ही रहे, प्योर वैकेंट बना रहे, लेकिन बैक बॉन्डिंग से क्या होता है, यहाँ पर ये पार्शियली फिल्ड हो जाते हैं और इनके एक्सेप्ट करने की टेंडेंसीज घट जाती हैं, क्योंकि ये कहीं और इंगेज हो चुके हैं। ये हम लोगों ने समझा एसिडिटी में। फिर बेसिसिटी में हमने समझा कि बेसिसिटी में जो भरा हुआ ऑर्बिटल है, भरा हुआ ऑर्बिटल जिसे देना था लेविस बेस की तरह जिसे देना था, दरअसल अब वो जो भरा हुआ ऑर्बिटल है उसमें जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थी अब वो उसमें नहीं रही, साइड एटम के साथ शेयर्ड हो गई, क्योंकि ये बैक बॉन्डिंग में इन्वॉल्व था, साइड एटम के साथ उसने शेयर कर ली। अब ये जो, ये जो लबालब भरा हुआ ऑर्बिटल था, अब इसमें उतनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है, अब इसके देने की जो टेंडेंसीज है वो उतनी कमाल की नहीं है जितनी की फ्री स्टेट में होती या in the absence of back bonding होती। तो बैक बॉन्डिंग ने दोनों की, दोनों को ही घटाया था, लेविस एसिडिटी को भी घटा दिया था और लेविस बेसिसिटी को भी घटा दिया था। ये पाँच एप्लीकेशंस हम लोग सीख चुके थे, पढ़ चुके थे, जान चुके थे, मान चुके थे। अब हम लोग छठे एप्लीकेशन की तरफ चल, चलते हैं, सिक्स्थ एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं। आप लोग कमेंट कर रहे होंगे, अभी मेरे पास वो टैब आया नहीं है, तो टैब आ जाएगा तो मैं आपका जवाब जो भी है मैं दूँगा, जो भी आपके क्वेश्चन है उनके जवाब भी दूँगा। तो तब तक आप जल्दी से कनेक्ट हो जाइए, अपने फ्रेंड्स को बोल दीजिए जल्दी से जल्दी कनेक्ट होने के लिए। जो सिक्स्थ एप्लीकेशन है वो है adduct formation. Adduct formation, adduct formation, adduct जो बनता है, अडक्ट भी कभी बनते हैं। आप अडक्ट जानते हैं अडक्ट क्या होता है? दुनिया में अडक्ट कब होते हैं, किसे कहते हैं अडक्ट?
कौन से बैच में? कौन से बैच में?
और है नहीं क्या अपने पास वो है नहीं क्या बिल्कुल भी यार?
फ़ोन का चार्जर मैं ला रहा हूँ, टैब उधर पीछे है डिस्कशन में।
यार मुझे पता ही नहीं ना वो किसमें।
ला मैं बता
बता रहा हूँ बना रहा
ये है ना, ये रहा, ये चल रहा है, यही है थर्ड।
हाँ गुड इवनिंग, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। हाँ गुड इवनिंग, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। हाँ उसे रियल बॉन्ड नहीं लेंगे। देखिए नीरज मौर्य, आपका जो सवाल है, आप उसे बॉन्ड लेंगे। बॉन्ड आप पार्शियल बॉन्ड उसे आधा बॉन्ड मान सकते हैं, आप उसे कंप्लीट ट्रू बॉन्ड नहीं मानेंगे। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, जैसे जैसे अगर आप बी एफ थ्री की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर ये जो, ये जो, ये जो तीन बॉन्ड है, ये तीन बॉन्ड रियल है। इसके अलावा ये जो, ये जो मैंने ऐसे दिखाया था, ये जो बैक बॉन्डिंग मैंने ऐसे दिखाई थी, ये पार्शियल बॉन्ड्स हैं, partial bond. Number of bond तीन ही है, नंबर ऑफ बॉन्ड चार या पांच नहीं है, वो आप नहीं लेंगे।
वो आपके नहीं वो।
गार्गी, गार्गी सिंह बिल्कुल आपने सही बताया, जहां पर, जहां पर लेविस एसिड लेविस बेस के साथ जुड़ जाए उसे अडक्ट बोलते हैं। बिल्कुल सही आपने कहा, एकदम आपने सही कहा। अडक्ट क्या होते हैं? लेविस एसिड बेस के बीच, एसिड और लेविस बेस के बीच इंटरेक्शन, लेविस एसिड और लेविस बेस के बीच इंटरेक्शन से जो बनता है, लेविस बेस के बीच जो इंटरेक्शन होगी उससे जो नया मॉलिक्यूल बन के आएगा उसे आप अडक्ट बोलते हैं। अडक्ट यही होते हैं अडक्ट। अब मुझे एक बात बताइए, एक बात बताइए मुझे, अडक्ट कितना स्टेबल होगा, ये कितना स्टेबल होगा, how much stability this adduct can gain, ये डिपेंड करता है ये जो रिएक्टिंग पार्टनर है, ये जो लेविस एसिड है और ये जो लेविस बेस है, ये कितने उत्सुक हैं रिएक्शन करने के लिए, ये बॉन्ड बनाने के लिए कितने उत्सुक हैं, इनके बीच बना हुआ बॉन्ड कितना स्टेबल होगा, कितना मजबूत होगा, वो डिपेंड करता है इसकी लेविस एसिडिटी कितनी है या फिर इसकी लेविस बेसिसिटी कितनी है। और आप जानते हैं लेविस एसिडिटी और लेविस बेसिसिटी दोनों ही बैक बॉन्डिंग से प्रभावित होती है। बैक बॉन्डिंग दोनों को ही अफेक्ट करती है। अगर लेविस एसिड में कहीं बैक बॉन्डिंग हो रही है, मतलब इसमें अगर बैक बॉन्डिंग की मौजूदगी है तो इस, तो जाहिर सी बात है इसकी एसिडिटी डिक्रीज कर जाएगी। बोलो यार, इसकी एसिडिटी डिक्रीज कर जाएगी, इसकी एसिडिटी डिक्रीज कर जाएगी। अगर इसमें, इस लेविस बेस में अगर बैक बॉन्डिंग है तो जाहिर सी बात है इसकी भी, इसकी भी बेसिसिटी डिक्रीज कर जाएगी। और अगर इनकी एसिडिटी और बेसिसिटी डिक्रीज कर गई, मतलब इसके लेने की टेंडेंसीज अगर कम हो गई, मतलब इसके पास जो खाली ऑर्बिटल था अगर इस ऑर्बिटल में पार्शियल फिलिंग हो जाए तो क्या ये लेना पसंद करेगा क्या? क्या ये उतना गजब का लेना पसंद करेगा क्या? क्या ये उतना उत्सुक है क्या लेने के लिए? नहीं, अब ये उतना उत्सुक नहीं है लेने के लिए, इतना मरा नहीं जा रहा है लेने के लिए। ठीक वैसे ही अब इसकी एसिडिटी डिक्रीज कर गई है। ठीक इसी तरह से अगर मैं बेसिसिटी की बात करूं, अगर ये भरा हुआ ऑर्बिटल कहीं और देने लग गया, कहीं और दे रहा है, अपने अंदर ही बगल वाले सिलिकॉन को नाइट्रोजन दे रहा है, अगर यहां देने लग गया तो क्या ये उतना आतुर है क्या किसी दूसरे को देने के लिए? क्या इसके पास उतनी इफेक्टिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बची क्या अब जो ये किसी दूसरे को दे? नहीं, इसकी बेसिसिटी डिक्रीज हो गई। और अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर क्या ये आपस में उतने कमाल के रिएक्ट करेंगे क्या? क्या इनके रिएक्ट करने की टेंडेंसीज घट जाएंगी क्या? हाँ, घट जाएंगी। मतलब बैक बॉन्डिंग अगर हुई तो फिर वो लेविस एसिडिटी को प्रभावित करेगी, एसिडिटी को कम कर देगी, बेसिसिटीज को भी घटा देगी और इनके बीच इंटरेक्शन के एक्सटेंट कम होने लगेंगे और बनने वाले जो बॉन्ड हैं वो बहुत वीक बनेंगे और इसी वजह से जो अडक्ट बने वो बहुत कम स्टेबल होंगे क्योंकि उनमें बॉन्ड बेहद वीक हैं। समझे मेरी बात? अरे आप मेरी बात समझे क्या? अरे मेरी बात समझे क्या? बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से मुझे बताओ। हाँ, कर लेंगे तिशांत, कर देंगे, कर देंगे, डिफरेंट अडक्ट यूज कर लेंगे। ओ एच का नहीं है, ओ सी एस थ्री का ही ज्यादा होता है बड़े भाई, ओ सी एस थ्री का ही ज्यादा होता है, ओ एच का नहीं। अरे यहाँ सी एस थ्री, यहाँ सी एस थ्री अपना प्लस आई इफेक्ट दिखाएगा और ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटीज को बढ़ाएगा। आप उसका प्लस आई इफेक्ट देखेंगे केवल। अरे उसका प्लस आई इफेक्ट देखना है, plus I effect. H, H का प्लस आई इफेक्ट तो कुछ होता नहीं है, एच तो रिलेटिव लेते हैं अपन। बोलो यार, एच के रिस्पेक्ट में सी एस थ्री का प्लस आई इफेक्ट बहुत ज्यादा है और अगर बहुत ज्यादा होगा तो वो ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटीज को बहुत ज्यादा बढ़ा देगा। अरे बोल तो दो, बहुत ज्यादा बढ़ा देगा। और अगर बहुत ज्यादा बढ़ा देगा तो अब ये ऑक्सीजन ज्यादा बैक बॉन्डिंग करेगा, और अगर ज्यादा बैक बॉन्डिंग करेगा तो ये, ये बकवास लेविस एसिड होगा बी ओ एच के रिस्पेक्ट में। वहां पर बैक बॉन्डिंग इसके रिस्पेक्ट में कम होंगी, ओ सी एस थ्री में बैक बॉन्डिंग कमाल की होंगी, और अगर बैक बॉन्डिंग कमाल की हुई तो लेविस एसिडिटीज घटती चली जाएंगी ना यार। चलिए अब अपन एक एग्जांपल लेते हैं और मुझे बताइए। देखिए बैक बॉन्डिंग ने क्या खिलवाड़ की, बैक बॉन्डिंग ने इसके डोनेटिंग टेंडेंसी, इसके एक्सेप्टिंग टेंडेंसीज को कम कर दिया, इसके एक्सेप्टिंग टेंडेंसीज को कम कर दिया, क्योंकि इसके पास जो वैकेंट ऑर्बिटल था ये इंगेज हो गया है, इसमें पहले से कोई दे रहा है, इसके, इसके डोनेटिंग टेंडेंसीज को घटा दिया बैक बॉन्डिंग ने। बोलो यार इसके डोनेटिंग टेंडेंसीज को, क्योंकि, क्योंकि ये किसी और को देने लग गया है, अब किसी और के साथ इंगेज हो गया है, अब इफेक्टिवली नहीं दे पाएगा। बोलो यार, तो इस वजह से दोनों ही प्रॉपर्टीज बैक बॉन्डिंग से डिक्रीज कर रही हैं, ये बेसिसिटी भी डिक्रीज कर रही है, एसिडिटी भी डिक्रीज कर रही है। अब अगर ये, अब अगर ये अडक्ट बनाने के लिए जाएंगे तो बहुत बकवास अडक्ट बनाएंगे, बहुत अनस्टेबल अडक्ट बनाएंगे या रिलेटिवली लेस स्टेबल अडक्ट बनाएंगे। चलिए देखते हैं कैसा अडक्ट बनेगा। मुझे बताइए, मुझे बताइए, मैं कुछ केस लिखता हूं। पहला जो केस है, केस वन, इसमें मैंने ले लिया बीबीआर थ्री, क्या इसमें बैक बॉन्डिंग होती है? बैक बॉन्डिंग की कंडीशंस देख लीजिए। बैक बॉन्डिंग की कंडीशन में देखिए इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है। सबसे पहली कंडीशन देख लेते हैं बीबीआर थ्री में, बीबीआर थ्री में बैक बॉन्डिंग होती क्या? नहीं होती, वैसे नहीं होती, मैं आपको कंडीशन वाइज बता देता हूं। बॉन्ड पोलर है, हाँ पोलर है, इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव है, बोरोन के ऊपर हाँ पार्शियल पॉजिटिव है, इसके बाद वैकेंट ऑर्बिटल भी है, लेकिन बीआर के पास जो डोनेटिंग ऑर्बिटल है वो फोर पी है। और मैंने कहा था कि दोनों पार्टनर में से एक तो पक्का सेकंड ग्रुप का होना चाहिए, दूसरा सेकंड या थर्ड दोनों का चलेगा, लेकिन यहां पर ये तो फोर्थ का है। बोलो यार ये तो ब्रोमीन तो फोर्थ का आ गया, तो मतलब यहां बैक बॉन्डिंग नहीं होगी। बोलो यार यहां बैक बॉन्डिंग नहीं होगी, ये क्या है? ये क्या है? लेविस एसिड। बोलो यार। और दूसरा, दूसरा मैंने ले लिया एक लेविस बेस, ये ले लिया मैंने लेविस बेस, ये मैंने ले लिया लेविस बेस। बोलो भाई क्या, क्या इस पर, इस पर लोन पेयर है, ये नेगेटिवली चार्ज है? हाँ नेगेटिवली चार्ज है। क्या यहाँ, क्या यहाँ बैक बॉन्डिंग होंगी? क्या नहीं होंगी। यहाँ पॉजिटिवली चार्ज है, लेकिन, लेकिन खाली ऑर्बिटल नहीं है कार्बन पर, तो यहाँ बैक बॉन्डिंग नहीं होंगी। ये वाला मैंने केस ले लिया, ये लेविस बेस है। और दोनों में, दोनों में अगर मैं बैक बॉन्डिंग की चर्चा करूं तो ना इसमें बैक बॉन्डिंग हो रही है ना इसमें बैक बॉन्डिंग हो रही है, मतलब इसके पास प्योर खाली ऑर्बिटल है, इस लेविस एसिड के पास पूरी तरह से खाली ऑर्बिटल है, मरा जा रहा है, ला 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 इसमें डाल दे, पूरी तरह से खाली है, मैं बहुत मर रहा हूं, भूखा है ये तो, प्यासा है एकदम, इसके पास ये खाली ऑर्बिटल पूरी तरह से खाली है, कुछ नहीं है उसमें। बोलो यार। और अगर इसकी चर्चा करें तो ये भी, ये लोन पेयर कहीं इंगेज नहीं है, पूरी तरह से नाइट्रोजन पर लोकलाइज्ड है, तो ये, ये भरा हुआ ऑर्बिटल, ये खाली ऑर्बिटल, ये कमाल का लेविस बेस, ये कमाल का लेविस एसिड, और ये आपस में जब इंटरेक्ट करेंगे और ये जो अडक्ट बनाएंगे वो कमाल के होंगे, गजब के होंगे। इनके जो बॉन्ड बनेंगे, अब नाइट्रोजन और बोरोन के बीच में जो बॉन्ड बनेगा ना वो कमाल होगा, गजब ही होगा। समझे आप मेरी बात? क्योंकि इसके पास भरा हुआ ऑर्बिटल है, देने के लिए बिल्कुल तैयार है, कहीं इंगेज नहीं है ये, ये भरा हुआ ऑर्बिटल किसी भी बैक बॉन्डिंग, किसी भी फर्दर इंटरेक्शन में इन्वॉल्व नहीं है, किसी भी नेक्स्ट इंटरेक्शन में इन्वॉल्व नहीं है। और यहां पर ये खाली ऑर्बिटल ही पूरी तरह से खाली है, इसका ब्रोमीन के साथ कोई लेना देना नहीं है। बोरोन बहुत छोटे साइज का है, ब्रोमीन बहुत बड़े साइज का है, कोई इंटरेक्शन नहीं होगी, कोई इंटरेक्शन नहीं होगी। और बोरोन के पास बहुत छोटा ऑर्बिटल, खाली ऑर्बिटल लो एनर्जी का पड़ा हुआ है और वो लेने के लिए बिल्कुल उत्सुक है। ला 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 डाल दे, डाल दे, मैं तो मरा जा रहा हूं, मेरी लेविस एसिडिटी इतनी ज्यादा है, डेफिशिएंसी इतनी ज्यादा है, मैं तो ऑक्टेट के लिए पागल हूं। तो यहां से ये इस बोरोन के वैकेंट में डाल देगा बिना कोई तकलीफ के, और इनके बीच जो नया अडक्ट बनेगा, नया अडक्ट बनेगा इस तरह का बनेगा। बोलो यार। और ये कमाल का स्टेबल होगा, कमाल का ही स्टेबल होगा, कमाल का स्टेबल होगा, गजब स्टेबल होगा, क्योंकि दोनों में बैक बॉन्डिंग नहीं हो रही है, और दोनों में अगर बैक बॉन्डिंग नहीं हो रही है तो ये बहुत उत्सुक है, इसकी लेविस एसिडिटी नहीं घटी, ये एकदम पागल है लेने के लिए, और इसकी भी बे-, लेविस बेसिसिटी नहीं घटी, ये भी पागल है देने के लिए, और इनके बीच में जो बॉन्ड बनेंगे वो कमाल होंगे।
बेस्ट कॉम्प्लेक्स बनेगा, बेस्ट कॉम्प्लेक्स, बेस्ट अडक्ट, गजब का स्टेबल अडक्ट, गजब का स्टेबल अडक्ट होगा ये, गजब का स्टेबल अडक्ट। बोलो यार, ऐसा होगा, मजा ही आ जाएगा, दोनों को इंटरेक्शन करके मजा ही आ जाएगा। वाह क्या इंटरेक्शन हुई, बोलो यार, आपको समझ में आया? अरे बोलो, क्योंकि यहाँ पर दोनों ने ही बैक बॉन्डिंग नहीं की थी, इसके, इसके लेविस एसिडिक करेक्टर कमाल के थे, गजब के थे, बहुत भूखा था, प्यासा था एकदम, और इलेक्ट्रॉनों के लिए ठीक उसी तरह से ये भी इलेक्ट्रॉनों की, इलेक्ट्रॉनों की इसके पास भी भरमार थी, और ये बहुत आसानी से देना चाहता था और दे गया। समझे आप मेरी बात? ये इंटरेक्शन बहुत कमाल की हुई। चलिए दूसरी इंटरेक्शन की बात करते हैं। ये इंटरेक्शन थी जब दोनों ही लेविस एसिड और लेविस बेस बैक बॉन्डिंग में इन्वॉल्व नहीं थे, उस समय जो एडक्ट बनेगा वो कमाल का स्टेबल बनेगा। ये पहला केस। दूसरा केस, दूसरे केस की चर्चाएँ करते हैं। दूसरा केस क्या होगा बताइए? सेकंड केस क्या होगा? सेकंड केस क्या होगा बताइए? देखिए बी एफ थ्री और यहाँ मैं ले लूँ एस आई एच थ्री, ओहो ओहो, ये लेविस एसिड है, हाँ ये लेविस बेस है, हाँ है, लोन पेयर है। क्या इसमें बैक बॉन्डिंग हो रही है क्या? हाँ इसमें बैक बॉन्डिंग हो रही है, हाँ इन दोनों में बैक बॉन्डिंग हो रही है। और अगर बैक बॉन्डिंग हो गई तो इससे इसके लेविस एसिडिक करेक्टर घट जाएँगे। इसमें जो डेफिशिएंसी थी, इस बोरोन पर जो डेफिशिएंसी थी, इसके पास जो वेकेंट ऑर्बिटल था, दरअसल वो इंगेज हो गया, टेम्परेरली इंगेज हो गया है इस, इस साइड एटम के लोन पेयर के साथ, इस फ्लोरीन के लोन पेयर के साथ ये गुलू गुलू करने लग गया है, चाहे कमी करे लेकिन कर रहा है, इंगेज हो गया, पार्शियल इंटरेक्शन में इंगेज हो गया है। और इस वजह से, इस वजह से क्योंकि इस वेकेंट ऑर्बिटल में कुछ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आ गई है, ये प्यू-, पूरी तरह से खाली नहीं है, तो इसका मतलब इसकी लेविस एसिडिटी कम हो गई है, कम कम, इसकी लेविस एसिडिटी लेने की टेंडेंसीज कम हो गई है बैक बॉन्डिंग की वजह से। अगर यहाँ चर्चा करूँ तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, यहाँ पर सिलिकॉन, सिलिकॉन के पास खाली थ्री डी, ये दे देगा उसको, और जैसे ही उसको देगा तो इसके पास, इसके पास जो इफेक्टिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बचेगी वो कम होगी, फ्री के रिस्पेक्ट में कम होगी, घट जाएगी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। और अगर इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी घट गई, जैसे इसने उसको दिया, इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव आया, अब इसकी फर्दर देने की टेंडेंसीज घट जाएँगी, घट जाएँगी, घट जाएँगी, ये इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज हो गया, ये इस पर सेंटर्ड नहीं रहा। अरे बोलो यार, ये जो फील्ड ऑर्बिटल था, जो भरा हुआ ऑर्बिटल था, जिसपे बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थी, अब क्योंकि उसने, उसने दे दिया है, साइड वाले को दे दिया है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटीज कम हो जाएँगी, और अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटीज कम हो गई, पार्शियल पॉजिटिव आ गए, तो देने की टेंडेंसीज घट जाएंगी, उतने कमाल का नहीं देगा। और अगर ये कमाल का नहीं देगा, इसकी बेसिसिटी घट गई, ये कमाल का नहीं देगा, ये कमाल का नहीं देगा, तो फिर इनके बीच जो कॉम्प्लेक्स अडक्ट इंटरेक्शन होगी, Lewis acid Lewis base interaction होगी, भरे हुए ऑर्बिटल, भरे हुए ऑर्बिटल जो कि इंगेज्ड है, इंगेज्ड है फर्दर इंटरेक्शन में सिलिकॉन के साथ, खाली ऑर्बिटल जो कि कहीं और से ले रहे हैं, लेविस एसिड कहीं और से ले रहे हैं, फ्लोरीन से ले रहे हैं, ये भी पार्शियली भरे हुए हैं। ये, ये, ये जो, ये जो लेविस बेस है, इनके पास इफेक्टिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी घट गई है, ये भी पार्शियली भरे हुए हैं, ये भी पार्शियली भरे हुए हैं। इनके बीच जो इंटरेक्शन होगी वो बकवास होगी, बहुत बेकार, किसी काम की नहीं, बहुत कमजोर, वाहियात बकवास इंटरेक्शन होगी। बोलो यार, क्योंकि, क्योंकि ये भी पूरी तरह से नहीं भरा है, ये लेविस बेस भी पूरी तरह से नहीं भरा है, और ये लेविस एसिड वाला ऑर्बिटल भी पूरी तरह से खाली नहीं है। बोलो यार, और इनके केस में जो अडक्ट बनेंगे वो वाहियात बकवास, less stable, least stable, worst complex बनेंगे, क्योंकि इनको इंटरनल ही स्टेबलाइजेशन मिल गया है, इसको भी इंटरनल स्टेबलाइजेशन मिल गया है, इसलिए दोनों की, इसकी देने की टेंडेंसी और इसके लेने की टेंडेंसीज घट चुकी हैं, कम हो चुकी हैं। अब ये फर्दर, फर्दर जब इंटरेक्शन करने आएंगे, अडक्ट बनाने के लिए आएंगे, तो कहेंगे अरे ठीक है, मैं तो थोड़ा ही, मेरे में थोड़ी ही इलेक्ट्रॉनों की कमी थी, कुछ तो इसने पूरी कर दी है, ठीक है, दे रहा तो दे दे, नहीं तो कोई नहीं। ये कहता है, ये कहता है ये नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, अरे यार कैसे दूं, मैंने तो सिलिकॉन के साथ थोड़ा शेयर कर लिया है, तो मेरे पास तो ज्यादा उतनी गजब की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बची ही नहीं है, ठीक है लेना है लेने, नहीं लेना तो कोई दिक्कत नहीं है, अपना कोई समस्या नहीं है, क्योंकि मेरे पास इफेक्टिवली है ही नहीं या बहुत कम रह गया है, क्योंकि मैंने सिलिकॉन के वेकेंट थ्री डी में डाल दिया है। बोलो यार, इसलिए ना ये बेहतरीन डोनर रहेंगे और ना ही, ना ये बेहतरीन एक्सेप्टर रह जाएंगे। और अब जब ये इंटरेक्ट करेंगे तो इनके बीच बनने वाले बॉन्ड बेहद वाहियात बकवास होंगे, और ये जो अडक्ट बनेगा वो वर्स्ट होगा, वर्स्ट। ये जो अडक्ट बनेगा वो वर्स्ट होगा, क्योंकि ना उस, ना इस बोरोन को उतनी भूख है, ना इस बोरोन को उतनी भूख है, और ना ही ये, ये इलेक्ट्रॉनों का राजा है, ना ही ये इतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन रखता है कि ये पुण्य करे, ना ही इसके पास इतनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बची है कि ये पुण्य करने में लग जाए। तो इनके बीच जो इंटरेक्शन होगी वो वर्स्ट इंटरेक्शन होगी, वर्स्ट इंटरेक्शन। और अगर वर्स्ट इंटरेक्शन हुई तो बेहद बकवास कॉम्प्लेक्स बनेगा, बेहद बकवास कम स्टेबिलिटी का या अडक्ट बनेगा, least stable, worst interaction, least stable complex. बोलो यार, लीस्ट स्टेबल अडक्ट बनेगा। समझ में आया आपको मेरी बात? अरे बोलो, अगर लेविस एसिड और लेविस बेस अगर इनमें बैक बॉन्डिंग हो रही है तो फिर इनके लेविस एसिड की लेने की टेंडेंसीज और लेविस बेस की देने की टेंडेंसीज घट जाएँगी, और फिर ये फर्दर जब इंटरेक्शन करने आएँगे, बॉन्ड बनाने आएँगे, ऑर्बिटलों का ओवरलैप कराने के लिए आएँगे, तो जो ऑर्बिटल वैकेंट था वो वैकेंट नहीं रहेगा, लेविस एसिड का जो वैकेंट था वो वैकेंट नहीं रहेगा, और लेविस बेस का जो कमाल का भरा हुआ था, लबालब भरा हुआ था, जो कि देने के लिए पूरी तरह से उत्सुक था, वो उतना उत्सुक नहीं रहेगा क्योंकि उसके पास बची ही नहीं है, उसके पास रिलेटिवली बहुत कम अवेलेबल है, तो वो तो खुद ही चाहता है कि जो, जो सिलिकॉन को दे दी ना वही वापस ले लूँ, तो उसी जद्दोजहद में लगा रहेगा बजाय फर्दर देने के, बॉन्ड बनाने के। बोलो यार, समझ में आया? ये दूसरा केस था। चलिए तीसरे केस की बात करते हैं, केस थर्ड। केस थर्ड बताइए, अगर ऐसा हो जाए कि लेविस एसिड में तो बैक बॉन्डिंग हो रही है, बैक बॉन्डिंग लेविस एसिड में तो हो रही है, लेकिन लेविस बेस में नहीं हो रही, फिर क्या होगा? एक केस ये बनता है, इसी का दूसरा भाई है, इसको आप ए मान लो और इसी केस का बी पार्ट मान लो। बी पार्ट में लेविस, लेविस एसिड में नहीं हो रही, लेविस बेस में हो रही है, फिर बताइए कैसे बनेंगे अडक्ट? उस समय अडक्ट कैसे बनेंगे? जाहिर सी बात है अडक्ट तो तब भी बनेंगे, लेकिन वो पहले वाले के केस में, जो पहले वाला जहाँ बैक बॉन्डिंग हुई नहीं थी, ना लेविस एसिड में हुई थी ना लेविस बेस में हुई थी, दोनों में, दोनों में कमाल का, कमाल की जिज्ञासा थी, दोनों बेताब थे बॉन्ड बनाने के लिए। यहाँ पर भी जिज्ञासा होगी क्योंकि यहाँ देखिए, यहाँ लेविस एसिड में हुई है, बेस में नहीं हुई है, तो बेस तो बहुत उत्सुक है देने के लिए, बेस तो बहुत मरा जा रहा है कि ले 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 ले, मेरे पास है, ले ले जा इसको, ले जा, बॉन्ड बना ले, मैं भी स्टेबलाइज हो जाऊँगा, मैं भी इससे बॉन्डिंग रोल प्ले करवा के मैं भी स्टेबलाइज हो जाऊँगा। अरे बोलो यार, लेविस बेस में नहीं है, लेविस एसिड में है, लेकिन लेविस एसिड कहता है नहीं नहीं मेरे पास तो काम तो चल ही रहा है, क्या ही, उतना उत्सुक नहीं है, उतना मजा नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर जो एडक्ट बनेंगे ये तो खूब बेहतरीन बनाना चाहेगा, ये इसका, इसके, इसके मन में उतनी, उतनी जिज्ञासा नहीं होगी, ये उतना आतुर नहीं होगा बॉन्ड बनाने के लिए, तो बॉन्ड तो यहाँ पे ही बनेंगे। लेकिन फर्स्ट केस में जहाँ दोनों में नहीं थी वो तो पागल थे बॉन्ड बनाने के लिए, यहाँ पर बॉन्ड बनेगा, यहाँ पे अडक्ट बनेंगे, उससे कम स्टेबल अडक्ट बनेंगे। लेकिन जो सेकंड केस था जिसमें दोनों में हो रही थी, वहाँ तो दोनों ही चाहते थे कि कोई नहीं मेरे पास ना है, बेस कहता था ना मेरे पास उतनी कमाल की है, लेविस एसिड कहता था नहीं मेरा तो काम चल ही रहा है, तो ज्यादा, ज्यादा, ज्यादा आतुर नहीं थे, ज्यादा मर नहीं रहे थे बॉन्ड बनाने के लिए, तो वहाँ तो वर्स्ट बने थे। यहाँ पर बीच के बनेंगे, ना ही कमाल के स्टेबल ना ही बहुत बकवास, समझे आप मेरी बात? तो यहाँ बीच के इंटरमीडिएट स्टेबिलिटी के, इंटरमीडिएट स्टेबिलिटी के, intermediate stability adduct will be formed.
समझे आप मेरी बात? इसके एग्जाम्पल आप भी मुझे बता सकते हैं या मैं करवा ही देता हूं, बताइए जल्दी बताइए, अरे जल्दी बताइए। हाँ दोनों हैप्पी हो गए बिल्कुल, पहले वाले केस में तो दोनों ही, दोनों बहुत हैप्पी हो गए, सेकंड वाले केस में दोनों ही काम चल रहा है बस, ठीक है ठीक है, मेरा काम मेरे अंदर से चल गया, तेरा काम, तेरा काम, देखिए लेविस एसिड कहता है कि मेरा काम तो चल ठीक है चल ही रहा है, घर पे कुछ तो दे ही रहा है फ्लोरीन, फ्लोरीन से इसलिए जुड़ा था कि बहुत दे देगा, लेकिन फ्लोरीन कहता है ना मुन्ना ना, मैं जितना सिग्मा से लेता हूं ना, जितना सिग्मा से लेता हूं, देखो कमाल ही है, बोरोन फ्लोरीन से जुड़ा इसलिए जुड़ा कि फ्लोरीन के पास लोन पेयर है, लोन पेयर है और मेरी एनर्जी के जैसे ही है, मतलब उसका भी छोटा साइज है लोन पेयर कंटेनिंग ऑर्बिटल का, वो भी टू पी ऑर्बिटल है, मेरे पास भी वैकेंट टू पी है, मेरे को दे देगा। लेकिन फ्लोरीन कहता ना ना ना, बस दिखाने भर के लिए है ये, दूंगा ऊंगा नहीं। जैसे मैंने कहा था स्यूडो बॉन्ड बनता है, अगर रियल बॉन्ड बनाना है तो फिर फ्लोरीन को आयनाइज होना पड़ेगा, और फ्लोरीन तो खैर, फ्लोरीन तो खैर कभी आयनाइज नहीं हो सकते, उनकी तो मतलब ही नहीं बनता, वो तो इलेक्ट्रॉन के डाकू हैं, याद करो, इलेक्ट्रॉनों के लिए मर जाते हैं वो, वो तो वंश नाश कर डालेंगे बोरोन जैसे का कि अच्छा अच्छा तू करवाएगा मेरे से, तू मेरे को आयनाइज करेगा क्या, दो बॉन्ड बनाने के लिए तू मेरे को आयनाइज कर देगा क्या, औकात है क्या बोरोन की? तो कभी भी रियल बॉन्ड तो नहीं बनेंगे, दिखाने भर के लिए है। और जो, और अगर इंटरेक्शन हुई भी तो जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर रीजन है, जो शेयर्ड कॉमन रीजन है, इस तरह से जो पाई इंटरेक्शन होती भी है, तो ये जो शेयर्ड रीजन है, ये वाला जो शेयर्ड रीजन है, इस शेयर्ड रीजन में दो इलेक्ट्रॉनों की डेंसिटी होती ही नहीं है। इसीलिए तो कहा था कि वो स्यूडो बॉन्ड है, बकवास बॉन्ड है, ना के बराबर है, काम चलाऊ है, बस दिखाने भर के लिए है, थोड़ी सी स्टेबिलिटी मिल जाती है, दैट्स इट. अरे इसीलिए बोला था बैक बॉन्डिंग में। चलिए चलिए अब मैं, अब मैं बात करता हूं इस, इस केस की। बताइए लेविस एसिड, लेविस एसिड कमाल का हो, बताइए मुझे जल्दी से बता दीजिए, मुझे जल्दी से बता दीजिए, लेविस एसिड में बैक बॉन्डिंग हो रही हो तो कौन सा होगा? अरे लेविस एसिड में बैक बॉन्डिंग हो रही हो तो बताइए कौन सा एग्जांपल लूं, कोई भी ले सकता हूं। लेविस एसिड में बैक बॉन्डिंग हो रही है बी एफ थ्री टाइप, बोलो यार। और लेविस बेस में नहीं हो रही हो जैसे अभी मैंने लिया था, अरे ये वाला, इसमें तो बैक बॉन्डिंग नहीं हो रही है, नो बैक बॉन्डिंग, इसमें बैक बॉन्डिंग हो रही है। हाँ अभी एडक्ट बनाने के लिए जाएंगे तो इसका, इसका, इसका जो वैकेंट ऑर्बिटल है, इसका जो वैकेंट ऑर्बिटल है, क्या वो पूरी तरह से वैकेंट है क्या? नहीं, वो इसके साथ, इस, इस फ्लोरीन के लोन पेयर के साथ उलझा हुआ है, इंटरेक्शन किया हुआ है, इंटरेक्शन में उलझ गया है। और अगर उलझ, उलझ जाएगा, उलझ जाएगा, उलझ जाएगा तो आप मेरी बात ध्यान रखना, फिर ये पूरी तरह से, ये क्या है, ये पार्शली फिल्ड हो जाएंगे, पार्शियली फिल्ड। और अगर ये पार्शियली फिल्ड है, पूरी तरह से वैकेंट नहीं है, पार्शियली फिल्ड है, तो फिर ये इसके साथ बेहतरीन ओवरलैप नहीं कर पाएगा। और अगर बेहतरीन ओवरलैप नहीं हुई तो फिर बकवास स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनेंगे, बहुत कम स्टेबिलिटी कॉम्प्लेक्स बनेंगे, बेहद बकवास स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनेंगे। ये, ये वाले, ये वाले इंटरमीडिएट स्टेबिलिटी के कॉम्प्लेक्स बनेंगे। ये बात आपको समझ में आई? ये तो ये था। बोलो यार, अरे बोलो, ये देना चाहता है, ये पागल है देने के लिए, लेकिन ये कह रहा है नहीं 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 मेरा थोड़ा काम चल ही रहा है, घर, घर के घर में ही काम चल रहा है, तो फिर मैं, मुझे उतनी ज्यादा दरकार नहीं है, मैं उतना भूखा नहीं हूं, ये ऐसे है। अगर मान लो उल्टा हो जाए, उल्टा हो जाए, यहां पर, यहां पर बैक बॉन्डिंग ना हो और यहां बैक बॉन्डिंग हो जाए, तो फिर ये, ये, ये मरा जा रहा है लेने के लिए। अगले केस में क्या होगा, अगले केस में क्या होगा, अगले केस में क्या होगा, अगले, अगले केस में क्या होगा, देखिए मैं इसको मिटा देता हूं। अगले केस में क्या होगा, अगले केस में उल्टा हो जाएगा, बोलो यार, अगले केस में उल्टा हो जाएगा, अगले केस में उल्टा हो जाएगा। अब लेविस एसिड में बैक बॉन्डिंग नहीं हो रही, लेविस बेस में हो रही है, ऐसा हो रहा है, तो फिर यहां पर क्या होगा, इसे आप मान लीजिए बी बी आर थ्री, ओहो, अब इसके पास ये कंप्लीटली वैकेंट है, कंप्लीटली वैकेंट है, ये तो कह रहा है बस आ जा, आ जा, दिख जा मेरे को इलेक्ट्रॉन, मेरे को तो ऑक्टेट चाहिए किसी भी तरीके से, तू मेरे को दिख जा कहां है वो डोनर एटम, कहां है, कैसे होते हैं, मेरे को दिख जाए बस। ये तो ये, ये तो ये है, लेकिन यहां पर बैक बॉन्डिंग हो रही है, ओहो, नाइट्रोजन का अब इंटरेक्शन हो रहा है सिलिकॉन के साथ, ये इसके साथ बैक बॉन्डिंग में इन्वॉल्व है, और अगर इन्वॉल्व हुआ तो इफेक्टिवली इस नाइट्रोजन सेंटर पर, ये नाइट्रोजन सेंटर एक इलेक्ट्रॉनिकली रिच सेंटर नहीं रहेगा, और अगर नहीं रहेगा तो इसके डोनेट करने की टेंडेंसीज घट जाएंगी, डोनेटिंग टेंडेंसीज घट जाएंगी, बोलो यार, अरे बोलो, डोनेटिंग टेंडेंसीज घट जाएंगी, D N C I S, tendencies घट जाएंगी। और अगर डोनेटिंग टेंडेंसीज घट गई तो क्या इनके बीच में, ये तो खूब लेना चाहता है, ये तो, ये तो चाहता ही है कि मेरे को इलेक्ट्रॉन किसी भी तरीके से मिल जाए, कैसे भी मिले, लेकिन यहां पर ये नहीं देना चाहता क्योंकि इसके ऊपर इफेक्टिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटीज कम हो चुकी हैं, क्योंकि ये बैक बॉन्डिंग में शामिल था। तो अब ये जो कॉम्प्लेक्स बनेगा ये भी इंटरमीडिएट स्टेबिलिटी का बनेगा। समझे आप मेरी बात? ये कुछ बातें थी जो कि अडक्ट स्टेबिलिटी के लिए आपको समझनी थी। इसमें जो सवाल आता है वो या तो वर्स्ट के लिए पूछेगा, या तो वर्स्ट के लिए पूछेगा, वर्स्ट अडक्ट कौन सा बनेगा, तो आपको चेक कर लेना है कि दोनों में अगर बैक बॉन्डिंग होगी तो दोनों के लेविस एसिडिक और लेविस बेसिक करेक्टर घट जाएंगे, और उनसे उनके बीच में जो इंटरेक्शन होगी वो सबसे वाहियात होगी, बकवास होगी, और उनके बीच अगर इंटरेक्शन बकवास हुई है तो बनने वाले बॉन्ड बेहद वीक होंगे और लीस्ट स्टेबल होंगे। या फिर वो, या फिर वो ऐसा केस देगा जिसमें दोनों में, दोनों में बैक बॉन्डिंग नहीं हो रही है, केस फर्स्ट दोनों में बैक बॉन्डिंग नहीं हो रही है और उनमें कमाल की इंटरेक्शन होंगी। इसी तरह के केस इंटरमीडिएट स्टेबिलिटी के कभी वो कंपेयर नहीं करवाएगा, कभी नहीं करवाएगा। समझे आप मेरी बात? अरे आप मेरी बात समझे क्या? चलें आगे चलें, अगली एप्लीकेशन की तरफ चलें, अगली एप्लीकेशन की तरफ चलें। एप्लीकेशन नंबर सेवन, छह एप्लीकेशन हो गई है, सातवें एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं। बोलो यार, रियल है, रियल है पुष्कर नारायण, रियल है बिल्कुल, क्योंकि इसके जो इफेक्ट हैं वो दिखते हैं आपको, इसके इफेक्ट आपको दिखते हैं, रियल है। लेकिन, लेकिन ये जो हम बॉन्ड बनाते हैं ना, ये जो बॉन्ड मैंने बनाया, देखिए बैक बॉन्डिंग रियल है, लेकिन ये जो बॉन्ड मैं बना देता हूं ना, ये ट्रू बॉन्ड बना देता हूं, ये दरअसल ट्रू बॉन्ड नहीं है। अरे फ्लोरीन कब से दो बॉन्ड बनाने लगा यार, फ्लोरीन कब से दो, अच्छा अगर आप ये कहें मैंने मैं फ्लोरीन को आयनाइज करके ऐसे बना दूं, मूर्ख हो गया, फ्लोरीन ऐसे आयनाइज करके बॉन्ड बनाएगा क्या कभी? फ्लोरीन इस तरह से आयनाइज हो जाएगा क्या? मतलब फ्लोरीन, फ्लोरीन प्रोब कार पे उतर गया है क्या? एक बॉन्ड तो उसने बना लिया, अपनी कोवैलेंसी को पूरी करने के लिए एक बॉन्ड तो बना लिया, अब दूसरा बॉन्ड बनाने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, एक इलेक्ट्रॉन भेजना पड़ेगा यहां पर पूरी तरह से, और अगर वो उसने ऐसा किया तो फिर वो इस तरह से हो जाएगा, बोलो यार इस तरह से हो जाएगा, इस तरह से, इस तरह से हो गया, इस तरह से। क्या ऐसा करेगा क्या फ्लोरीन? अरे ऐसा करेगा क्या फ्लोरीन? मर के भी नहीं करेगा। और उसके बाद अच्छा ऐसा कर ले, उसके बाद इसको भी शेयर कर दे, ओहो मतलब ये तो कमाल ही हो गया। फ्लोरीन कभी इस, इस तरह, इसके जेड इफेक्टिव बाप हैं, अरे इसके जेड इफेक्टिव इस, इस बोरोन के बाप हैं, इसीलिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में बाप है ये सबका, बोलो यार। और इस वजह से, इस वजह से ये कभी इस तरह से आयनाइज नहीं होगा, कभी इस तरह से आयनाइज होकर कभी ये इस तरह से नहीं दिखेगा, इस तरह से आप दिखा नहीं सकते, बोलो यार। अच्छा फिर इंटरेक्शन, इंटरेक्शन क्या हो रही है, इसका खाली ऑर्बिटल और इसका भरा हुआ ऑर्बिटल में इंटरेक्शन क्या हो रही है? अभी मैंने बोला जो शेड, शेड कॉमन रीजन है ना, उसमें दो इलेक्ट्रॉनों की डेंसिटी है ही नहीं, उसमें तो आधे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है। अरे उस शेड रीजन में, इस शेड रीजन में, इस शेड रीजन में आधे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी, हाफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, केवल आधे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है केवल इसमें। अच्छा और आध, अगर आधे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी हो, शेयर ही अगर आधा इलेक्ट्रॉन हुआ है तो उसको किसी बॉन्ड से दिखाऊंगा क्या? दो इलेक्ट्रॉनों को शेयर किया जाए तो मैं सिंगल बॉन्ड से दिखाता हूं, दो चार इलेक्ट्रॉनों को शेयर किया जाए तो डबल, डबल बॉन्ड से, और छह इलेक्ट्रॉनों को शेयर किया जाए तो तीन बॉन्ड से दिखाता हूं। यही ये लेविस की रिप्रेजेंटेशन है। लेविस ने आधे इलेक्ट्रॉन को अगर शेयर किया जाए उसे कैसे दिखाएं, ये लेविस ने नहीं दिखाया ना बताया, तो इसीलिए मैं इस तरह का बॉन्ड नहीं बना सकता। समझे आप मेरी बात? अरे समझे क्या? बैक बॉन्डिंग से बॉन्ड ऑर्डर बढ़ते हैं but not counting in bond order. हाँ वो एक्सपेरिमेंटल है अविनाश, वो एक्सपेरिमेंटल है। बॉन्ड लेंथ घट जाती है, बॉन्ड लेंथ कितनी घटी है, सिंगल की कितनी थी, डबल की, ट्रू डबल की कितनी होती है, और फिर इस ये पार्शियल डबल बॉन्ड की कितनी है, उस हिसाब से हम बॉन्ड ऑर्डर एक्सपेरिमेंटली प्रिडिक्ट करते हैं। वैसे आप देख के नहीं बता सकते, अरे वैसे आप देख के नहीं बता सकते, समझे आप मेरी बात? अरे आप मेरी बात समझे क्या? आप मेरी बात समझे क्या? इसको आप नोट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। अरे बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैं इसको मिटा रहा हूं, इसको मिटा रहा हूं, अच्छा इसको मिटा रहा हूं, इसको मिटा रहा हूं। सेवेंथ एप्लीकेशन की चर्चाएं करते हैं, मुझे बताइए। बहुत बार ऐसा सवाल आता है, खूब आता है, कल ही आया है, कल ही ऑर्गेनिक ने, ऑर्गेनिक में एक ने मेरे को भेज दिया था। मुझे बताइए, बताइए।
बताइए एसिडिटी सीक्वेंस क्या होगी इनकी, इनकी एसिडिटी सीक्वेंस क्या होगी मुझे बताइए, इनकी एसिडिटी सीक्वेंस क्या होगी, क्या होंगी इनकी एसिडिटी सीक्वेंस, जल्दी से मुझे बता दीजिए क्या होंगी एसिडिटी सीक्वेंस। I three रहने दीजिए आप, आप तो मुझे इन तीनों की ही बता दीजिए एसिडिटी सीक्वेंस क्या होंगी इनकी। अरे जल्दी से बता दो एसिडिटी सीक्वेंस, इनकी एसिडिटी सीक्वेंस दरअसल इनकी एसिडिटी सीक्वेंस में भी बैक बॉन्डिंग का कमाल का रोल है, समझे क्या। एसिडिटी आप कैसे देखते हैं, कोई भी एसिड होता है तो आप कैसे देखते हैं, उसका वो एच आयन दे दे और उसका जो कॉन्जुगेट बेस बने ये कितना स्टेबल है। कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी के रिस्पेक्ट में हम बताते हैं कॉन्जुगेट बेस स्टेबल कितना है, उसी से हम बताते हैं। अगर कॉन्जुगेट बेस कमाल का स्टेबल है, भयंकर स्टेबल है, हाईली स्टेबल है, हाईली स्टेबल है, तो फिर क्या होगा, हाईली स्टेबल है तो ये रिएक्शन बहुत आगे चलेगा, आगे चलना चाहेगा, खूब आगे चला जाएगा, और अगर आगे चला जाएगा तो एच आयन की कंसंट्रेशन बहुत हाई हो जाएँगी और ये कमाल की स्ट्रॉन्ग एसिडिक स्पीसीज होगी, स्ट्रॉन्ग एसिडिक स्पीसीज होगी। ऐसा ही हम लोग जानते हैं और पढ़े भी हैं, इसी तरह से पढ़े हैं अभी तक हम लोग। बोलो यार, अच्छा मुझे इसकी सीक्वेंस बताइए क्या होगा, क्या बैक बॉन्डिंग यहां पर कुछ कर सकती है क्या, बैक बॉन्डिंग कुछ खिलवाड़ कर सकती है क्या? अगर आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पर गए तो फिर आप बर्बाद हो जाएंगे, जैसे कि आप B F three, B C L three, B B R three में बर्बाद हुए थे, क्योंकि वहां पर खेला बदल गया था, वहां बैक बॉन्डिंग ने कुछ और कर दिया था। फ्लोरीन वैसे भी बहुत ज्यादा लेती है, कमाल का लेती है, लेकिन क्योंकि बॉन्ड बहुत छोटे हैं, बॉन्ड बहुत छोटे हैं, देती नहीं है, फ्लोरीन देती नहीं है, फ्लोरीन देती नहीं है, कमाल का लेती है, लेकिन बॉन्ड बहुत छोटे थे, इसलिए थोड़ा सा भी अगर इस भरे हुए ऑर्बिटल का इस वैकेंट बोरोन के ऑर्बिटल से इंटरेक्शन हो जाए तो फिर, तो फिर, तो फिर ये बोरोन इलेक्ट्रॉनिकली थोड़ा सा रिच हो जाएगा, बजाय उसके जब क्लोरीन हो। क्लोरीन चाहे कम ले लेकिन देती तो है ही नहीं, देती तो है ही नहीं, बिल्कुल ही नहीं देती, क्योंकि बहुत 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 बड़ा ऑर्बिटल है, ब्रोमीन का और बड़ा ऑर्बिटल है, और आयोडीन का तो कमाल ही है, वहां तो वो तो इंटरेक्शन ही नहीं हो सकती, होती ही नहीं इंटरेक्शन। मतलब अगर मैं फ्लोरीन और क्लोरीन की बात करूं तो फिर, फिर वही बात याद रखना, बॉन्ड छोटा है, बॉन्ड छोटा, भरा हुआ ऑर्बिटल है, थोड़ी सी जो इंटरेक्शन हो रही है, थोड़ी सी जो इंटरेक्शन हो रही है वो काफी है ये रियलाइज करवा लेने के लिए कि फ्लोरीन ने सबसे ज्यादा दे दिया है। वैसे फ्लोरीन देता नहीं है क्योंकि, लेकिन ऑर्बिटल पास पास है, जो ओवरलैप्ड रीजन है वो गलती से बढ़ गया है, गलती से बढ़ गया है, क्योंकि दोनों, दोनों पास पास थे, सिग्मा बॉन्ड बहुत स्ट्रांग था। अरे बोलो यार, इसलिए दरअसल यहां फ्लोरीन ऐसा लग रहा है कि बहुत ज्यादा दे गई है, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, समझे आप मेरी बात? अरे आप मेरी बात समझे क्या?
तो मुझे बताइए, मुझे बताइए, अरे बता तो दो, बताओ क्या होगा सीक्वेंस, क्या होगा सीक्वेंस? बी आर थ्री का सबसे ज्यादा नहीं अदिति, आपने गलत बताया है। पुष्कर नारायण जी आप सही होते होते बचे हैं, सही नहीं हुआ है आपका भी, आपका भी गलत है, दोबारा देख लेना। अभिषेक गौतम दोबारा देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। कोई डाउट रहे तो मेरे से पूछ लेना। हर्ष जलान आपने भी गलत बता दिया, हर्ष जलान आप भी फंस गए हैं इस गच्चे में। राजेश रजनीश, सॉरी रजनीश आप भी फंस गए हैं। अंकित यादव बहुत सेफ आपने जवाब दिया है, C, C S C L three highest होगा। आगे का क्या करें, आगे का भी बता दीजिए, आगे का भी, आगे का भी बता दीजिए, अरे आगे का भी बता दीजिए, आगे का क्या होगा, बोलो यार आगे का क्या होगा। चलिए मैं जिक्र कर देता हूं, मैं ही जिक्र कर देता हूं, मैं ही जिक्र कर देता हूं। कुछ नहीं करना था यार, अरे कुछ नहीं करना था, कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी देखनी थी और हम बैक बॉन्डिंग पढ़ रहे हैं तो बैक बॉन्डिंग लगा के देख लेना था। अरे कुछ नहीं था इसमें, कुछ नहीं था। अगर मैं इसको तोड़ूं तो बताइए कॉन्जुगेट बेस क्या बनेगा, ये बनेगा। इसको तोड़ूं तो कॉन्जुगेट बेस क्या बनेगा, बोलो यार, अरे बोल तो दो, ये बनेगा, यही बना। अब मुझे एक बात बताओ, कार्बन के पास भरा हुआ ऑर्बिटल है, फ्लोरीन के पास वैकेंट है क्या? अच्छा अब, अब तुम कहोगे सर ये, ये, ये इसको क्यों दे रहा है, अरे इसी को देगा, ये कार्बन पर लोकलाइज चार्ज है और कोई स्पीसीज दुनिया में चार्ज के साथ जी सकती है क्या? नहीं। इलेक्ट्रोन्यूट्रलिटी, अरे मूर्खो, इलेक्ट्रोन्यूट्रलिटी, इलेक्ट्रोन्यूट्रलिटी, हर एक चार्ज स्पीसीज किसी भी तरीके से, चाहे वो सिग्मा न्यूट्रलाइजेशन हो चाहे वो पाई न्यूट्रलाइजेशन हो, अपने ऊपर से एक्सेस चार्ज को रिमूव करना चाहती है, हटाना चाहती है किसी भी तरीके से। तो वैसे ही यहां पर भी होगा। मेरे को एक बात बताओ, एक्सेस चार्ज किस पर है? कार्बन पे, तो कार्बन उसको हटाना चाहता है, कैसे हटाए, कैसे हटाए? या तो सिग्मा के थ्रू या फिर पाई के थ्रू या फिर दोनों के थ्रू। अरे बोलो यार, अरे बोल तो दो, बोलो। यहां अगर मैं चर्चा करूं, सुनो रे ओ मूर्खों, सुनो सुनो, यहां अगर चर्चा करूं ना तो कार्बन के पास भरा हुआ टूपी, इसके पास ये भरा हुआ टूपी और क्लोरीन के पास खाली थ्री डी। ओहो ओहो, यही तो चाहिए था, ये तो कॉम्बिनेशन है एक बैक बॉन्डिंग का, बैक बॉन्डिंग का कॉम्बिनेशन, बैक बॉन्डिंग की कंडीशन का कॉम्बिनेशन। बोलो यार, जो चौथी कंडीशन थी उसमें ऑर्बिटल कॉम्बिनेशन यही तो है। ये भरा हुआ टूपी उस वैकेंट थ्री डी में दे सकता है। अरे बोलो, सिग्मा से तो ये ले ही रहा है, सिग्मा से तो क्लोरीन ले ही रही है, और अगला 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 ये बैक बॉन्डिंग से भी लेगा, एक फर्दर इंटरेक्शन और हो जाएगी, एक नया बॉन्ड और बनेगा। अरे बोलो यार, अगला जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे ना, अगला जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे वो इस तरह का होगा, इस तरह का होगा। बोलो यार, अरे बोलो बोलो, इस तरह का अगला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, अरे बोल तो दो, इस तरह का होगा। अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में नंबर ऑफ बॉन्ड बढ़ जाएँगे, नंबर ऑफ बॉन्ड बढ़ जाएँगे। अरे चाहे वो पार्शियल बॉन्ड है लेकिन बॉन्ड तो है, इंटरेक्शन तो हो रही है। अरे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर तो आ रहे हैं। बोलो क्या इसमें ऐसा हो पाएगा क्या? इसमें हो पाएगा क्या? इसके पास वैकेंट है क्या? कोई लो एनर्जी वैकेंट है क्या? लो एनर्जी वैकेंट है क्या? नहीं। और अगर लो एनर्जी वैकेंट नहीं है तो ये केवल सिग्मा न्यूट्रलाइजेशन ही कर सकते हैं। ये दोनों कर रहा है, सिग्मा भी और पाई भी, और इसीलिए ये जीत गया, इसीलिए जीत गया। ये क्या कर रहा है? ये तो वाहियात सिग्मा कर रहा है, बकवास सिग्मा कर रहा है, बकवास, बकवास सिग्मा, क्योंकि पाई तो कर नहीं सकता क्योंकि वैकेंट फोर डी है और फोर डी में लिया नहीं जा सकता। बोलो यार, अरे बोल तो दो, बोलो बोलो बोलो। ओहो, बैक बॉन्डिंग गच्चा दे गई, बैक बॉन्डिंग गच्चा दे गई। बोलो जल्दी से बोलो। अरे मान, हाँ मानसी, मानसी नहीं नहीं मानसी, सेकंड सबसे ज्यादा होगा। हर्ष जलान, अब, अब, अब सही बताया हर्ष जलान आपने, अब सही है हर्ष जलान, अब सही है, अब सही है। बोलो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन, सबसे ज्यादा स्टेबल कौन, जिसमें पाई बैक बॉन्डिंग्स। अरे न्यूट्रलाइजेशन के लिए तो सभी जाएँगे, लेकिन यहाँ न्यूट्रलाइजेशन का जो मैकेनिज्म है वो इफेक्टिव है, वो सिग्मा से भी हो रहा है, सिग्मा से तो सब में ही हो रहा है, लेकिन पाई से भी हो जा रहा है यहाँ पर, और पाई से कमाल ही हो जा रहे हैं यहाँ पर। बोलो यार, अरे पाई के कमाल है ये, यहाँ तो पाई हो ही नहीं सकते। बोलो यार, ये तो पाई बॉन्ड बना ही नहीं सकता, ये तो पाई कर ही नहीं सकता, वैकेंट ही नहीं है, और उसके बाद वैकेंट होने के बावजूद नहीं हो सकता क्योंकि ये हाई एनर्जी फोर पी है, उसमें दे नहीं सकते। बोलो यार, तो करेक्ट ऑर्डर क्या होगा, करेक्ट ऑर्डर क्या होगा स्टेबिलिटी ऑफ एनायंस का? तो सबसे ज्यादा ये, और फिर अब ये आ जाएगा। अब यहाँ पर सिग्मा न्यूट्रलाइजेशन जीत जाएगी क्योंकि फ्लोरीन, फ्लोरीन इसमें और सी बी आर थ्री इसमें, दोनों में सिग्मा न्यूट्रलाइजेशन हो रही है, लेकिन क्योंकि, क्योंकि फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो खींच लेगा, ज्यादा खींच लेगा। ला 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 दे दे मेरे को, मैं तो जाना ही जाता हूं, मैं तो शेयर इलेक्ट्रॉन पेयर को लेने के लिए ही जाना चाहता हूं, मेरी तो बहुत ज्यादा भूख है, मेरी तो तलब ही बहुत ज्यादा है, ला ला दे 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 जा दे जा दे जा। बोलो यार, इसमें क्या है, इसमें सिग्मा भी है और पाई, दोनों न्यूट्रलाइजेशन है, दोनों तरह के न्यूट्रलाइजेशन हैं, और इसमें केवल सिग्मा है, इसमें भी केवल सिग्मा है, इसमें सिग्मा कमाल है, इसमें बकवास है। ये करेक्ट स्टेबिलिटी सीक्वेंस होगा कॉन्जुगेट बेसिस का। और फिर एसिडिटी आप जानते हैं, फिर तो acidity C H C L three की सबसे ज्यादा, फिर सी एच एफ थ्री की, और अंत में C H B R three की। बोलो यार, अरे बोलो, बोल तो दो, बोलो, अरे बोलो, आया समझ में? चलिए आगे चलते हैं। ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट्स जो होते हैं, ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट्स, ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट्स की स्टेबिलिटी भी हम बैक बॉन्डिंग से चेक कर सकते हैं। Stability of organic intermediates, Organic intermediates, organic intermediates की स्टेबलाइजेशन में भी बैक बॉन्डिंग का कमाल का रोल है। चलिए समझते हैं क्या है वो रोल। अरे क्या है वो रोल? श्वेता, श्वेता पांडा बहुत बढ़िया, आपने देखा नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं श्वेता, अगर आपने बहुत बढ़िया दिया है तो मैं उसकी तारीफ करता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है श्वेता। हाँ तो मुझे बताइए, मुझे बताइए, आप ही मुझे बता दीजिए, अगर मैं एक एग्जांपल लिखूं सी एफ थ्री पॉजिटिव और सी सी एल थ्री पॉजिटिव, तो मुझे बता दीजिए, मुझे बता दीजिए कौन ज्यादा स्टेबल होगा, कौन ज्यादा स्टेबल होगा? मुझे जल्दी से, जल्दी से मुझे बताइए, तुरंत लिखिए, फिर मैं बहुत, बहुत से एग्जांपल डिस्कस करने हैं। इसके बाद इसका अगली, अगला एप्लीकेशन कार्बीन से रिलेटेड है, तो बेहद इंपॉर्टेंट है, और लास्ट तो और ही कमाल ही है, वो तो बोराजीन वाला मामला है, मामला ही बोराजीन का है। बोराजीन किस तरह से, किस तरह से इनऑर्गेनिक बेंजीन कहलाती है, किस तरह से उसके रिएक्शंस होते हैं, रिएक्शंस में वो किस तरह से कॉन्ट्रास्ट करती है बेंजीन से, और क्या है उसका, क्या है उसकी कहानी, उसको भी समझेंगे, जल्दी से समझेंगे। दस एप्लीकेशन है, आठवां एप्लीकेशन जल्दी से करो, आज एप्लीकेशन खत्म करना है मेरे को, अगली क्लास में ब्रिज बॉन्डिंग स्टार्ट करेंगे अपन। जल्दी से बताइए, बताइए कौन ज्यादा स्टेबल है। कुछ नहीं करना है, अरे कुछ नहीं करना, सिंपल है। यहां पर पॉजिटिव चार्ज है, कार्बन सेंटर पे पॉजिटिव चार्ज है, और कार्बन इसे बिल्कुल भी नहीं रखना चाहता, एकदम नहीं रखना चाहता, किसी भी तरीके से चार्ज न्यूट्रलाइजेशन होनी चाहिए, और उस चार्ज न्यूट्रलाइजेशन के लिए कौन बेहतर चार्ज न्यूट्रलाइजेशन कर सकता है, कौन बेहतर चार्ज न्यूट्रलाइजेशन कर सकता है, जो कार्बन के इस वैकेंट ऑर्बिटल के साथ बेहतरीन इंटरेक्शन कर ले, जो कार्बन के इस वैकेंट ऑर्बिटल, इस वैकेंट टू पी के साथ गजब की इंटरेक्शन कर डाले, वही इस चार्ज न्यूट्रलाइजेशन को बेहतरीन कर सकता है। बताइए कौन करेगा। यहां पर ये भरे हुए टू पी, भरे हुए टू पी इस खाली टू पी में देते हैं, और यहां पर अगर चर्चा करूं, यहां अगर चर्चा करूं, यहां अगर चर्चा करूं, यहां चर्चा करूं, तो यहां पर ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, यहां ये थ्री पी, ये थ्री पी, ये थ्री पी दरअसल इस वैकेंट टू पी में देते हैं। तो बताइए कौन बेहतरीन दे जाएगा, कौन बेहतरीन दे जाएगा? इस पॉजिटिव चार्ज को डीलोकलाइज करना है, ये इलेक्ट्रॉन न्यूट्रलिटी वाला प्रिंसिपल है। कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज कार्बन कभी बर्दाश्त नहीं करेगा, कतई, कतई नहीं करेगा, एकदम नहीं करेगा। वो इसीलिए लेगा ताकि उसे, ताकि ये जो बगल वाले फ्लोरीन पर लोन पेयर है या फिर बगल वाले साइड एटम पर जो लोन पेयर है वो उसे स्टेबलाइज कर दे, तभी वो बनेगा। और अगर बन गया है तो बताइए कौन सा ज्यादा स्टेबल होगा? वही ज्यादा स्टेबल होगा जिसमें इंटरेक्शन कमाल की होंगी, जिसमें डोनेटिंग और एक्सेप्टिंग ऑर्बिटल बराबर एनर्जी के होंगे या फिर कंपेरेबल साइज के होंगे। बताइए इफेक्टिव ओवरलैपिंग किसमें तगड़ी होगी? टू पी टू पी में। ये तो टू पी थ्री पी है, ये तो टू पी थ्री पी है, ये बड़े साइज का है, और बड़े साइज का होगा तो डिफ्यूज्ड होगा और ओवरलैप बकवास होंगे, तो उतने कमाल के स्टेबलाइजेशन इसको नहीं मिलेंगे जितने इसने ले लिए हैं। बोलो यार, और इसी वजह से ये ज्यादा स्टेबल होगा। अरे बोलो, बोलो भाई बोलो बोलो, बोल तो दो, बोलो बोलो। हर्ष दलान बिल्कुल सही, सिकन बिल्कुल सही, विनीत कुमार एकदम कमाल, बहुत बढ़िया, सब बढ़िया बता रहे हैं आप लोग। लेकिन अब देगा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ओए सुनो, ओए ओए मूर्खों सुन तो लो, सुनो तो, कह रहे हो कि फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। इलेक्ट्रोनेगेटिव था कब? जब न्यूट्रल फ्लोरीन और न्यूट्रल कार्बन की चर्चाएँ हो रही थी, लेकिन यहाँ ये कार्बन न्यूट्रल नहीं है। अरे ये न्यूट्रल नहीं है, ये कार्बन पॉजिटिव है। अब फ्लोरीन का बाप हो चुका है इलेक्ट्रोनेगेटिव में, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में तो इसके पापा बन गए हैं अब क्लोरीन, सॉरी इसके पापा बन गए हैं अब कार्बन, कार्बन अब बाप हो गया है इसका। अब फ्लोरीन को कहेगा नहीं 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 होती होगी तेरी, वो न्यूट्रल की बात थी जब हम न्यूट्रल हुआ करते थे, अब मैं सी पॉजिटिव हूँ, सी पॉजिटिव, मेरे ऊपर पूरी तरह से पॉजिटिव चार्ज है और अब तो मैं किसी के बाप की ही नहीं सुनूँगा। ले लेता है वो फ्लोरीन से। बोलो यार, अरे बोलो, बोल तो दो, बोलो भाई, समझे। और इफेक्टिव ओवरलैप होती है, ये तो है ही है, ये तो होना ही है, ये तो कमाल का होना ही चाहिए, तभी होगा, तभी बेहतरीन बॉन्ड बनेंगे, तभी बेहतरीन स्टेबलाइजेशन मिलेंगी। समझे आप मेरी बात। चलिए अगला, अगला एग्जाम्पल इसी में, अभी जो हमने सीखा, अभी जो सीखा था, अभी, अभी ही जो सीखा है मैंने, अभी मैंने जो सिखाया था, बताइए कौन सा ज्यादा होगा, कौन सा ज्यादा होगा, कौन सा ज्यादा स्टेबल होगा। अभी मैंने सिखाया था, अरे अभी मैंने सिखाया था, बोलो भाई, अरे अभी ही सिखाया था मैंने। कार्बन पर नेगेटिव, कार्बन पर नेगेटिव, और कार्बन पर नेगेटिव अगर आ जाए, कार्बन पे पॉजिटिव आया तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ गई, और कार्बन पे नेगेटिव आ जाए तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घट जाएँगी, घट जाएँगी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो ये बिल्कुल देना चाहेगा, ले जा यार, ले जा, अरे ले जा, कैसे भी ले जा, इस, इस मेरे माथे से इस नेगेटिव चार्ज को हटा दे बस, जो मेरे ऊपर ये कलंक लग गया है ना ये नेगेटिव वाला, इसको हटा किसी भी तरीके से। समझे आप मेरी बात? हाँ, लेकिन, लेकिन फिर वही बात, ये तो केवल सिग्मा से ही हटाता है, अपने माइनस आई इफेक्ट से बोलो यार, सिग्मा मतलब अपना माइनस आई इफेक्ट, अरे मूर्खो सिग्मा मतलब अपना माइनस आई इफेक्ट। और यहाँ ये, ये सिग्मा से भी हटाता है और पाई से भी हटाता है। बोलो यार, अरे बोलो, पाई मतलब इसका माइनस एम, माइनस आई और माइनस एम, बोलो यार, अरे बोल तो दो। और इस वजह से ये जीत जाता है। आपको समझ में आया होगा। चलिए आगे चलते हैं, जल्दी से आगे चलते हैं, जल्दी से आगे चलते हैं। मुझे बताइए तीसरा जो एग्जाम्पल है, तीसरा जो एग्जाम्पल है C H two positive fluorine का, और यहाँ C H two positive chlorine का, बोलो यार कौन सा ज्यादा होगा, जल्दी से बताइए, अरे जल्दी से बताइए। ठीक वैसे ही एक और एग्जाम्पल अगर मैं लिख दूं, डी वाला एक और एग्जाम्पल लिख दूं, C H two negative fluorine का और C H two negative chlorine का, बताओ यार कौन सा ज्यादा होगा, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी से जल्दी से, अपने को बहुत, बहुत जल्दी आगे चलना है।
बताइए यहां पर क्या होगा? वैकेंट है, वैकेंट है, मारा जा रहा है, अरे मारा जा रहा है, किसी भी तरीके से इसे एलिमिनेट करना है, तो इसके साथ, इस टू पी के साथ ओवरलैप करके और बेहतरीन ओवरलैप करके बहुत सी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ले लेगा। बोलो यार, बहुत सी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ले लेगा। वैसे भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में तो बाप है फ्लोरीन का, और इसलिए ज्यादा स्टेबल होंगे। बोलो यार, अरे बोलो, यहां पर ये बेहतरीन डोनेशन करेगा क्योंकि टू पी टू पी interaction है, ये थ्री पी से देगा और थ्री पी बड़े होते हैं उतने बेहतर नहीं दे पाएंगे, ओवरलैप बकवास होगी यहां पर। अगर यहां चर्चाएं करूं तो, अरे यहां चर्चाएं करूं तो यहां अब इधर देना है, यहां अब इधर देना है, क्योंकि इसके साथ, इस पूरे नेगेटिव और पूरे पॉजिटिव के साथ ये सिस्टम्स अनस्टेबल हैं, इलेक्ट्रोन्यूट्रलिटी की तरफ जाना चाहेंगे। बोलो यार, तो अब अगर इसे यहां देना है, इसे भी यहां देना है, तो यहां तो केवल सिग्मा ही हो सकता है, यहां पाई भी हो सकता है। अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में ये बन जाएगा, ये इस तरह का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर संभव है इसके लिए, लेकिन इसके लिए नहीं है। बोलो यार, इसलिए ये ज्यादा स्टेबल। अरे बोल तो दो, बोलो भाई, अरे बोलो, बोलो भाई, बोलो, जल्दी से बोलो, आगे चलूं क्या? अरे आगे चलूं क्या? जल्दी से बोलो, जल्दी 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 बताइए। ई बताइए कौन ज्यादा स्टेबल? अरे जल्दी बता दो रे, जल्दी जल्दी बताओ, कौन ज्यादा स्टेबल, कौन ज्यादा स्टेबल? अब तो मुझे पहले एक बात बताइए, क्या यहाँ बैक बॉन्डिंग हो सकती है क्या दोनों में? नहीं, क्योंकि बैक बॉन्डिंग होने के लिए भरा हुआ ऑर्बिटल और वैकेंट ऑर्बिटल एडजेसेंट एटम पे होने चाहिए, अगल बगल होने चाहिए। अगर अगल बगल नहीं हुए तो फिर काहे की बैक बॉन्डिंग? बोलो यार, काहे की बैक बॉन्डिंग अगर अगल बगल नहीं हुए तो फिर कैसे इंटरेक्शन कैसे होगी? इस खाली और इस भरे में इंटरेक्शन कैसे होगी? ये तो तभी हो पाएगी ना जब ये एडजेसेंट एटम पर हो, आपस में अप्रोचेबल हो। लेकिन ये तो अप्रोचेबल है ही नहीं। यहां तो, यहां तो ये भरा हुआ, भरा हुआ ऑर्बिटल इस, इस खाली ऑर्बिटल से बहुत दूर है। अरे बीच में एक सिस्टम आ गया, यहां एक सिस्टम आ गया, बोलो यार ये एक सिस्टम मौजूद है और इस वजह से ये आपस में इंटरेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो यहां बैक बॉन्डिंग तो नहीं होगी, बैक बॉन्डिंग तो नहीं होगी, ना यहां होगी ना यहां होगी, क्योंकि बीच में ये सिस्टम आ गया, ये बैक बॉन्डिंग नहीं करने देगा। बोलो यार, ये इसे डोनेट नहीं करने देगा, अरे ओवरलैप नहीं करने देगा, कैसे करे ओवरलैप? तो यहां पर बैक बॉन्डिंग तो नहीं होगी, मतलब इसका जवाब आप बैक बॉन्डिंग से नहीं देना। और जहां बैक बॉन्डिंग नहीं होगी, देखिए बैक बॉन्डिंग आने से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से जो हम एक्सपेक्टेड ट्रेंड रखते थे, जैसे, जैसे मैंने बोला था कि बी एफ थ्री, आप सोच रहे होंगे कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बेसिस पर ये सबसे ज्यादा होना चाहिए, फिर ये होना चाहिए B C L three. Electronegativity के बेसिस पर ये सीक्वेंस हम एक्सपेक्ट करते थे, लेकिन इस सीक्वेंस को उल्टा कर दिया, रिवर्स कर दिया था बैक बॉन्डिंग ने, क्योंकि इनमें बैक बॉन्डिंग हुई थी। अगर बैक बॉन्डिंग नहीं होती तो सीक्वेंस क्या रहता, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे ही होता। बोलो यार, अरे अगर बैक बॉन्डिंग नहीं होती तो जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से वही होता। बैक बॉन्डिंग ने रिवर्स कर दिया एक्सपेक्टेड इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से ट्रेंड, उसको बदल, उसको बदल दिया, उसको, उसको चेंज कर दिया, रिवर्स कर डाला। बोलो यार, लेकिन मान लीजिए अगर, अगर, अगर बैक बॉन्डिंग ना हो, अगर बैक बॉन्डिंग ना हो तो फिर अपने को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ट्रेंड को ही चलाना पड़ेगा, उसी से चलेंगे अपन। तो यहाँ पर उसी से चलते हैं। यहाँ पर माइनस आई, अब आपको माइनस आई देखना है क्योंकि बैक बॉन्डिंग तो हो नहीं रही है, तो जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से वही चलेगा। बोलो यार, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसा नहीं चला, क्यों? क्योंकि पाई बैक बॉन्डिंग्स हो गई थी, लेकिन यहाँ पाई बैक बॉन्डिंग्स हो ही नहीं रही है। तो जब अब, अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जीतेगी, अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो, जो हम चाहते हैं काम करे वो करेगी, और यहाँ पर फ्लोरीन वही काम करेगा। अब क्या करेगा, अब ये खींचेगा, अब ये नेगेटिव चार्ज, और इस, इस अब ये, अब ये इस शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर डेंसिटी को खींचेगा अपनी तरफ, और यहाँ पर इस पॉजिटिव को बढ़ा देगा, इसकी डेंसिटी से और इंटेंस कर देगा, और अगर ये पॉजिटिव बढ़ा तो फिर ये सिस्टम अनस्टेबल हो जाएँगे या रिलेटिवली, रिलेटिवली लेस स्टेबल होंगे, क्योंकि फ्लोरीन ज्यादा खींचता है, ये कम खींचेगा। बोलो यार, ये तो कम खींचा, केवल इतना ही खींचा, तो यहाँ पर जो पार्शियल पॉजिटिव और जो जनरेट हुआ वो कम होगा, यहाँ कमाल के पार्शियल पॉजिटिव जनरेट होंगे, और क्योंकि यहाँ पर पार्शियल पॉजिटिव दोनों में जनरेट हो रहे हैं तो दोनों ही अनस्टेबल होंगे, लेकिन relatively, relatively it is more stable, क्योंकि यहाँ पर क्लोरीन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, कम खींच रहा है। समझे आप मेरी बात? बहुत कम खींच रहा है फ्लोरीन के रिस्पेक्ट में, फ्लोरीन तो ऐसी की तैसी कर डालेगा, इसका पूरा पूरा शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर डेंसिटी अपनी तरफ खींच लेगा, इस पर बहुत ज्यादा पार्शियल पॉजिटिव ला देगा, अनस्टेबल बना देगा इसे। ये रिलेटिवली क्लोरीन कम खींचेंगे, इसलिए ये वाला सिस्टम रिलेटिवली ज्यादा स्टेबल होगा इस सिस्टम से। अब एक्सपेक्टेड इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ट्रेंड से चलना है अपने को, क्योंकि यहाँ तो पाई बैक बॉन्डिंग्स हो ही नहीं रही। बोलो यार, पाई बैक बॉन्डिंग्स ने ही तो एक्सपेक्टेड इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले ट्रेंड को बदल दिया था। बोलो यार, अरे बोलो, बोल तो दो, समझे आप मेरी बात? चलिए आगे चलते हैं। मुझे बताइए, मुझे बताइए, अगर मैं, ये तो हुआ पॉजिटिव चार्ज की बात, ई एफ, अगर मान लीजिए मैं यहाँ नेगेटिव चार्ज रख दूँ, नेगेटिव चार्ज रख दूँ, नेगेटिव चार्ज रख दूँ इस तरह से, क्लोरीन, क्लोरीन कर दूँ, तो क्या होगा? अब भी बैक बॉन्डिंग तो हो नहीं सकती, बैक बॉन्डिंग तो हो ही नहीं सकती, बोलो यार। और अगर बैक बॉन्डिंग नहीं हो सकती है तो फिर अपने को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले ट्रेंड लगाने पड़ेंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कॉन्सेप्ट का यूज करना पड़ेगा। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कॉन्सेप्ट कहता है कि ये, अब देखो इस नेगेटिव को, यहाँ पर इस पॉजिटिव को किसी भी तरीके से हटाना था, कार्बन के ऊपर ये जो पॉजिटिव चार्ज आ गया था, कार्बन चाहता है किसी भी तरीके से इसे हटा दूँ, लेकिन ये फ्लोरीन उसे और बढ़ा रहा है और सिरदर्द बन गया उसके लिए, इसीलिए अनस्टेबल हो गए थे। और बहुत ज्यादा, ये तो बहुत ज्यादा खींच लेता है, इसलिए पार्शियल पॉजिटिव बहुत ज्यादा हो गया, इसलिए ये तो बहुत बहुत कम स्टेबल है, भयंकर कम स्टेबल है।
बहुत बकवास स्टेबल है। रिलेटिवली ये थोड़ा थोड़ा स्टेबल है इसके रिस्पेक्ट में, क्योंकि क्लोरीन उतना नहीं खींचता, उतनी ऐसी तैसी नहीं करता जितना फ्लोरीन ने किया है, उतना नुकसान नहीं करता वो क्लोरीन। लेकिन अगर यहाँ बात करूँ तो यहाँ बात करूँ तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ पर अब, अब ये क्या चाहता है, ये चाहता था कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी लूँ, ये चाहता था इलेक्ट्रॉन डेंसिटी लूँ ताकि ये पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज हो जाए, और ये चाहता है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूँ ताकि, ताकि ये नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज हो जाए, ये नेगेटिव चार्ज कम हो जाए। तो अब यहाँ पर क्या था, यहाँ पर ये चाहता था, यहाँ पर ये चाहता था कि फ्लोरीन ना हो, मतलब लेने खींचने वाला ना हो, देने वाला हो। यहाँ ये चाहता है नहीं नहीं, यहाँ तो लेने वाला होना चाहिए, मैं इसे डिक्रीज करना चाहता हूँ किसी भी तरीके से। बोलो यार, तो यहाँ पर ये चाहता है, इसकी डिमांड है कि ना यहाँ तो एक तगड़ा लेने वाला लगा दे, लेने वाला लगा दे, और ऐसा ही होता है। जैसे हम यहाँ फ्लोरीन लगाएँगे, फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चूस लेगा, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ले लेगा, और ये तो चाहता है कि ले जाए, ले जा, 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 ले जा, ले जा अपने साथ, अपने पास रख, मेरे को नहीं चाहिए। यहाँ ये कार्बन, यहाँ पर फ्लोरीन उतना कमाल का नहीं देता, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ फ्लोरीन ने जितना लिया उतना ये नहीं ले पाएगा, और अगर ये नहीं ले पाएगा, ये नहीं ले पाएगा तो ये लेस स्टेबल हो जाएगा। बोलो यार, यहाँ पर कमाल का ले लिया है तो इसके ऊपर जो बचा वो बहुत कम बचेगा, इसके ऊपर जो बचा रिलेटिवली ज्यादा बचेगा, और इसलिए ये लेस स्टेबल होंगे। बोलो यार, अरे बोलो, बोलो भाई बोलो। लास्ट क्वेश्चन फर्स्ट ज्यादा स्टेबल होगा, बिल्कुल बिल्कुल मानसी बिल्कुल सही है, आकाश बिल्कुल सही, गार्गी बिल्कुल सही, औशीन बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, आप लोग बिल्कुल सही बता रहे हैं, कमाल बिल्कुल सही, एकदम सही बता रहे हैं आप लोग। चलिए आगे चलते हैं, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। एफ जी बताइए, इनकी स्टेबिलिटीज के बारे में आपका क्या कहना है? ये फ्लोरीन है, फ्लोरीन, और ये क्लोरीन है। बताइए, बताइए इनकी स्टेबिलिटीज को लेकर आपका क्या कहना है, कौन ज्यादा स्टेबल होगा? कुछ नहीं करना, ऐसे केसेस में कुछ नहीं करना होता है, अपने को तो बैक बॉन्डिंग की सिचुएशन बना के देख लेनी है, अपने को बैक बॉन्डिंग की सिचुएशन बना के देख लेनी है। एक एटम पर भरा हुआ ऑर्बिटल, दूसरे एटम पर वैकेंट ऑर्बिटल, हमें तो बस ये देख लेना है। अगर ऐसा आ रहा है तो फिर, तो फिर, फिर हमें अगली कंडीशन चेक कर लेनी है, ऑर्बिटल कॉम्बिनेशन चेक कर लेने, क्या ये, क्या ये सेकंड पीरियड का, थर्ड पीरियड का है, क्या ये भरा हुआ सेकंड पीरियड का या थर्ड पीरियड का है, और ये जो खाली है, ये जो खाली है ये टू पी है या फिर थ्री डी है, ये अपने को चेक कर लेना है। और ये देख लेना है कि एक तो पक्का ही सेकंड ग्रुप का हो और दूसरा वाला या तो सेकंड का या थर्ड का। इतनी सी बातें बैक बॉन्डिंग वाली वो कंडीशंस चेक कर लेनी है। इनके किसी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में अगर आ रही है तो फिर ये स्टेबल हो जाएँगे, गजब के स्टेबल हो जाएँगे। चलिए चेक करके देखते हैं। बताइए, अगर मैं इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊँ तो इधर रेजोनेंस जब आप इसमें करेंगे और ये इधर, तो अगला जो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा वो कुछ इस तरह का बनेगा। बोलो यार, इस तरह का बनेगा, अरे इस तरह का बनेगा, बोलो भाई, इस तरह का बनेगा। ओहो, इसकी अगर चर्चा करें, इसकी अगर मैं चर्चा करूं और इसका भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं तो ये कुछ इस तरह का बन जाएगा। बोलो यार, अरे बोल तो दो, ये इस तरह का बन जाएगा। तो क्या दोनों में, दोनों में, दोनों में, अरे दोनों में बैक बॉन्डिंग हो सकती है क्या? हाँ हो सकती है, कमाल हो सकता है, खूब हो सकता है। अभी हम लोगों ने देखा था, इसे पहले वाले एग्जाम्पलों में ही हमने देखा है, ये पॉजिटिव चार्ज है और ये बिल्कुल नहीं चाहता मैं पॉजिटिव चार्ज रखूं, ये न्यूट्रलाइज होना चाहता है, इस पॉजिटिव चार्ज को डीलोकलाइज करना चाहता है, ये भी न्यूट्रल होना चाहता है, डीलोकलाइज करना चाहता है किसी भी तरीके से। बोलो यार, यहां पर भी, यहां पर भी पाई बैक बॉन्ड बन सकता है, यहां पर भी पाई बैक बॉन्ड बन सकता है। बोलो यार बताओ, किसमें, किसमें इस खाली ऑर्बिटल और भरे ऑर्बिटल की इंटरेक्शन बेहतरीन होगी? जिनमें साइज कमाल के होंगे, जिनमें साइज मैच कमाल के होंगे। और इसमें क्या है, टू पी टू पी है, इसमें, इसमें थ्री पी टू पी है। और थ्री पी आप जानते हैं ये डोनेटिंग ऑर्बिटल थ्री पी है, बड़ा ऑर्बिटल है, उतने कमाल के ओवरलैप नहीं करेगा जितना कि ये छोटा टू पी कर जाएगा। और इस वजह से, इस वजह से ये ज्यादा स्टेबल होंगे ऊपर वाले से, मतलब फ्लोरीन वाले ज्यादा स्टेबल होंगे क्लोरीन वाले से। समझे आप मेरी बात? चलिए आगे चलते हैं, अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं, अगले ही एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। मुझे बताइए, एफ था, जी ले लीजिए, बताइए। अरे बहुत लफड़ा होता है इनमें, ये ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट है, जीओसी में आपकी ऐसी तैसी किए रखते हैं, इनका लफड़ा समझना बेहद मुश्किल होता है, लेकिन बैक बॉन्डिंग कुछ हद तक इन्हें हमें समझा देती है। बताइए कौन ज्यादा स्टेबल? सिंपल बैक बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लगाना है, केवल, केवल बैक बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लगाना है। लगा लो और निकल लो, लगा दो और निकल लो। बहुत बढ़िया। फर्स्ट मॉलिक्यूल ज्यादा, श्वेता बिल्कुल सही बताया आपने, गार्गी बिल्कुल ठीक है, अदिति ठीक है, दिव्या बिल्कुल ठीक है। अब मुझे बताइए, इसमें बताइए, हमें पॉजिटिव को डीलोकलाइज करना था तो हमें देखना था जिसके ऊपर लोन पेयर है, जिसके ऊपर लोन पेयर है वो ऑर्बिटल कौन सा है, लोन पेयर कंटेनिंग ऑर्बिटल कैसा है, उसका साइज कैसा है, ये हमें देखना था। यहां पर बताइए यहां क्या होगा, अरे यहां क्या होगा, यहां मुझे समझा दीजिए, यहां थोड़ा मुझे बताइए क्या होगा। कुछ नहीं करना, इसमें भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ही बनाने। बोलो यार, अरे बोल तो दो, अरे बोलो बोलो, इसमें भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने, और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना के देख लो, अरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना के देख लो, देखो भैया जी देखो, देखो, यहां नेगेटिव, यहां फ्लोरीन, यहां नेगेटिव, यहां क्लोरीन। बोलो यार, यहाँ नेगेटिव, यहाँ क्लोरीन। अरे बोलो बोलो, कहाँ बैक बॉन्डिंग हो सकती है? ये नेगेटिव चार्ज, दोनों ही नेगेटिव चार्ज न्यूट्रलाइज होना चाहते हैं। ये ये कार्बन चाहता है कि कम से कम नेगेटिव हो मेरे पास। यहाँ पर मैकेनिज्म है केवल only sigma neutralisation, only sigma neutralisation. लेकिन यहाँ पर सिग्मा के साथ साथ, सिग्मा के साथ साथ, ये तो केवल सिग्मा है, ये तो केवल सिग्मा से लेता है, सिग्मा के साथ साथ पाई भी, क्योंकि इसके पास वैकेंट थ्री डी भी तो है। अरे वैकेंट थ्री डी भी तो है। और अगला जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा, अगला जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा उसमें नंबर ऑफ बॉन्ड्स बढ़ जाएँगे। बोलो यार, अरे बोलो, नंबर ऑफ इंटरेक्शंस बढ़ जाएँगी, बोल तो दो, नंबर ऑफ इंटरेक्शंस बढ़ जाएँगी। और ये हो जाएगा, देखो ये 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 बन जाएगा, अरे ये बन जाएगा ये इस तरह से, इसलिए ये वाला ज्यादा स्टेबल। बोलो यार, अरे बोलो बोलो भैया जी, जल्दी से बोलो, अरे बोलिए जनाब, जनाब बोल तो दो। अगला जी एच बताइए, लास्ट करवा रहा हूँ, इसके बाद अगली एप्लीकेशन की तरफ चलेंगे अपन, अगली एप्लीकेशन की तरफ चलेंगे अपन। अरे बोलो बोलो, बताइए इसमें क्या होगा? क्या इसमें बैक बॉन्डिंग, किसी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में बैक बॉन्डिंग की कंडीशन बन सकती है क्या? मुझे बताइए। बैक बॉन्डिंग की कंडीशन क्या है? बैक बॉन्डिंग की कंडीशन क्या है? ए और बी, ए पर पॉजिटिव और बी पर नेगेटिव, ए पर ए खाली, इस पर खाली ऑर्बिटल और इस पर भरा हुआ ऑर्बिटल एडजेसेंट पे होने चाहिए। यही बैक बॉन्डिंग की मोस्ट इंपॉर्टेंट सुप्रीम कंडीशन है। बोलो यार, अरे बोल तो दो। चार्ज स्पीसीज की बात कर रहा हूँ, चार्ज स्पीसीज की। अरे चार्ज स्पीसीज न्यूट्रल की बात नहीं कर रहा, न्यूट्रल में तो बॉन्ड पोलैरिटी भी देखनी है। अरे न्यूट्रल में तो बॉन्ड पोलैरिटी और जो, जो कहानी मैंने गढ़ी थी वो तो गढ़नी है, वो न्यूट्रल के लिए थी, ये तो चार्ज स्पीसीज हैं। अरे चार्ज स्पीसीज में आपको ये कॉम्बिनेशन तो देखना ही है, जिसके ऊपर पॉजिटिव उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल, जिसके पास, जिसके पास उसके जो बगल वाला है, उसका जो, उसके पास जो बगल वाला है उसके पास भरा हुआ ऑर्बिटल। ये चार्ज स्पीसीज की कंडीशन है, वही है, बिल्कुल वही है, बस पोलैरिटी पोलैरिटी देखने की जरूरत नहीं है। वहाँ पोलैरिटी करवा के, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन्स करवा के फिर, फिर डोनेशन के लिए प्रेरित करते थे, इंकरेज करते थे। यहाँ वो सब तमाशे नहीं है, यहाँ पर सिंपल है, इलेक्ट्रो न्यूट्रल न्यूट्रलाइजेशन, इलेक्ट्रॉनिक न्यूट्रलाइजेशन करना है केवल। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक चार्ज को न्यूट्रलाइज करना है केवल। जो पॉजिटिव चार्ज है सिस्टम अनस्टेबल है, नेगेटिव चार्ज है सिस्टम अनस्टेबल है, किसी भी तरीके से उसे, उसे न्यूट्रलाइज करना है बस। अगर नेगेटिव चार्ज है तो देखेगा कि बगल में वैकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए, और अगर पॉजिटिव चार्ज है तो देखेगा भर, देखेगा बगल में भरे हुए ऑर्बिटल होने चाहिए। दैट्स इट, केवल इतना ही, यही चेक करना है। तो मुझे बताइए दोनों की आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाइए और देखिए कि इस तरह की सिचुएशन दोनों में आती है क्या।
अगर आएगी तो बैक बॉन्डिंग हो जाएंगी, फिर हम देखेंगे कि इसमें बैक बॉन्डिंग बेहतरीन है, वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, मतलब वो इंटरमीडिएट ज्यादा स्टेबल हो जाएंगे। चलिए चेक करके देखते हैं। अगर मैं इसको यहां ले जाऊं, इसको यहां ले जाऊं तो पॉजिटिव चार्ज यहां आ जाएगा, बोलो यार। और अगर मैं इसको पॉजिटिव चार्ज यहां जाएगा, देखा अगला मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ही बना देता हूं ना, पॉजिटिव चार्ज ही आ गया, अरे बोलो पॉजिटिव चार्ज ही आ गया। अगला, अगला, अब मेरे को चाहिए क्या, मेरे को चाहिए पॉजिटिव चार्ज यहां आए, यहां आए, हेट्रो एटम के बगल में पॉजिटिव चार्ज आए तभी बैक बॉन्डिंग हो पाएगी, नहीं तो नहीं होगी, बोलो यार। लेकिन अगला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊंगा तो फिर कुछ और हो जाएगा, देखिए ऐसा हो गया। जो मुझे दरकार थी, जिस पॉजिटिव चार्ज की मुझे जिस पोजीशन पे दरकार थी वो मुझे नहीं मिला। मुझे चाहिए कहां था, यहां पर चाहिए था, यहां पॉजिटिव होना चाहिए था, लेकिन एक बार पॉजिटिव यहां आया और दूसरी बार यहां आ गया, यहां तो आया ही नहीं। और अगर यहां नहीं आया तो क्या बैक बॉन्डिंग हो सकती है क्या? मतलब ये, ये इंटरमीडिएट बैक बॉन्डिंग से स्टेबलाइज हो सकते हैं क्या? नहीं, और ना ही ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें भी आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे, उसमें भी इसी तरह का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा। यहां पर कभी भी, यहां पॉजिटिव चार्ज कभी नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा। और अगर कभी नहीं आया तो फिर इनमें बैक बॉन्डिंग नहीं लगेगी, और अगर बैक बॉन्डिंग नहीं लगी तो याद करो मैंने क्या कहा था, जब बैक बॉन्डिंग की वजह से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पर जो ट्रेंड एक्सपेक्ट किए थे लेविस एसिडिटी के या बेसिसिटी के, वो सब, वो सब, वो सब, वो सब चेंज हो जाते थे। लेकिन अब क्योंकि बैक बॉन्डिंग है ही नहीं, तो जो ट्रेंड एक्सपेक्ट किए हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे वही चलेंगे, बोलो यार वही चलेंगे। अब बैक बॉन्डिंग तो लग नहीं रही, तो जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव पॉजिटिव को उतना ही इंटेंस कर देगा, उतना ही बढ़ा देगा, उसको उतना ही डिस्टेबलाइज कर देगा। जितनी, जितना ज्यादा, जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नेगेटिव को उतना ही कम करेगा, कम करेगा, कम करेगा, कम करेगा, उतना ही स्टेबलाइज कर देगा। समझे आप मेरी बात? तो बताइए, यहां तो पॉजिटिव है, तो यहां तो, यहां तो बैक बॉन्डिंग लगी नहीं। अब, अब पॉजिटिव चार्ज यहां पर है या फिर यहां पर है, और यहां पर दोनों ही, यहां पर अगर पॉजिटिव बने या यहां पर बने, दोनों ही अनस्टेबल है, क्योंकि ये फ्लोरीन है और बहुत बहुत तेजी से बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ये खींच लेता है, और यहां पर पार्शियल पॉजिटिव को ये बढ़ाने लगेगा, पार्शियल पॉजिटिव को बहुत ज्यादा बढ़ा देगा, इंटेंस कर देगा, ये रिलेटिवली कम करेगा, इसलिए ये ज्यादा स्टेबल। बोलो यार, आपको समझ में आई ये बात? अरे ये बात समझ में आई क्या? माइनस आई लगाना है केवल, माइनस आई लगा के देखना है केवल, और फ्लोरीन तो कार्बोकैटायंस को डिस्टेबलाइज ही करेगा। बोलो यार, बोलो, जब तक बैक बॉन्डिंग नहीं लगेगी, बैक बॉन्डिंग लगेगी तो कुछ और कर जाएगा, बैक बॉन्डिंग लगेगी तो ज्यादा स्टेबलाइज कर जाएगा। बोलो यार, यहाँ बैक बॉन्डिंग नहीं लग रही है, फ्लोरीन अपना आप माइनस आई दिखाएगा, अपना सिग्मा से लेने वाला ही अपनी फितरत दिखाएगा, और सिग्मा से तो वो हमेशा लेता ही है, लेगा तो फिर पॉजिटिव चार्ज बढ़ाएगा, और पॉजिटिव चार्ज बढ़े तो ये कार्बोकैटायंस अनस्टेबल हो जाएंगे, डिस्टेबलाइज हो जाएंगे। समझे आप मेरी बात? यहां तक आपको समझ में आया? चलिए चर्चाएं करते हैं कार्बीन्स की। नाइन्थ एप्लीकेशन है स्टेबिलिटी ऑफ कार्बीन।
Stability of carbene. मुझे तो एक बात बताइए, कार्बीन कितने तरह की होती है? कार्बीन कितने तरह की होती है मुझे जल्दी से बता दीजिए। अरे कार्बीन कितने तरह की होती है? मानसी, नेगेटिव चार्ज रिंग में होना चाहिए था क्या सर? रिंग में? तो रिंग में तो मैंने करके दिखा दिया है, मैंने रिंग में करके दिखा दिया है। रिंग में, रिंग में आप जब नेगेटिव चार्ज लाएँगे तो नेगेटिव चार्ज और हेटेरो एटम दोनों एडजेसेंट होने चाहिए। मैंने ये बात बोली है, मैंने ये बात बोली है। नेगेटिव चार्ज रिंग में अगर आप रिंग के ऊपर, रिंग के एटम के ऊपर अगर आप नेगेटिव चार्ज को डीलोकलाइज कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, रिंग के एटम पे ही डीलोकलाइज होता है। यहां पर कंडीशन ये है बैक बॉन्डिंग की कि जो नेगेटिव चार्ज है उसके बगल में जो हेटेरो एटम है उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए। बोलो भाई, और वो नहीं था, इसलिए यहां पर बैक बॉन्डिंग नहीं हुई। और फिर हमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के कॉन्सेप्ट से चलना पड़ेगा, उसी के ट्रेंड फॉलो करने पड़ेंगे, उसी के आउटकम्स फॉलो करने पड़ेंगे। बोलो यार, stability of carbene, type of carbenes, आप टाइप ऑफ कार्बीन जानते हैं? कितनी तरह की कार्बीन होती है, कितनी तरह की कार्बीन होती है? On the basis of, on the basis of, on the basis of its, on the basis of its, its characterization towards ESR spectroscopy, जिसे आप on the basis of its spin state भी बोलते हैं, जिसे आप on the basis of its spin state भी बोलते हैं, on the basis of its spin state, spin state के बेसिस पर या फिर ईएसआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के रिस्पेक्ट में, ईएसआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के टुवर्ड्स कितनी तरह की कार्बीन्स हो सकती हैं? तो इसका जवाब है केवल दो, टू टाइप्स, दो तरह की हो सकती हैं। कौन सी हैं वो मुझे बताइए, कौन सी हैं वो? अनूप सर ने पढ़ाया होगा, कमाल पढ़ाया होगा उन्होंने, बेहतरीन समझाया होगा आपको, अरे बेहतरीन समझाया होगा। एक होती है सिंगलेट, और अगर सिंगलेट की बात करूं, सिंगलेट की, देखिए ईएसआर का नाम मैंने क्यों लिया है ये आप ध्यान रखना। ईएसआर का मतलब होता है अनपेयर इलेक्ट्रॉन जिन भी सिस्टम्स में हैं, जिन भी सिस्टम में अनपेयर इलेक्ट्रॉन हैं वो सिस्टम्स ईएसआर स्पेक्ट्रोस्कोपी से पढ़े जाते हैं। अनपेयर इलेक्ट्रॉन रखने वाले सिस्टम्स को हम ईएसआर स्पेक्ट्रोस्कोपी से पढ़ते हैं, इसलिए जिनमें अनपेयर होंगे उन्हें वो ईएसआर एक्टिव होंगे और जिनमें सभी पेयर्ड होंगे वो ईएसआर इनएक्टिव होंगे। तो ईएसआर एक्टिव है या इनएक्टिव है ये कहां से पता चलेगा? उसके स्पिन स्टेट से, स्पिन वैल्यू से पता चलेगा कि वो पैरामैग्नेटिक है या फिर वो डायमैग्नेटिक है। अगर स्पिन जीरो है तो फिर वो डायमैग्नेटिक है, अनपेयर इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, और अगर स्पिन नॉन जीरो है तो फिर उसमें अनपेयर इलेक्ट्रॉन है और वो, और वो पैरामैग्नेटिक है, ईएसआर एक्टिव है। समझे आप मेरी बात? तो यहां पर सिंगलेट और दूसरी ट्रिपलेट, दो तरह की कार्बीन होती है। बोलो यार, सिंगलेट होती है, ट्रिपलेट होती है। सिंगलेट कैसे दिखाते हैं आप? अरे सिंगलेट कैसे दिखाते हैं आप?
इस तरह से दिखाऊं, ये आपकी सिंगलेट है और ये आपकी ट्रिपलेट है, ये आपकी ट्रिपलेट है। बोलो यार, ये आपकी ट्रिपलेट है। अच्छा मुझे कोई बताएगा इन दोनों की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है? सिंगलेट की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है और ट्रिपलेट की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है? कोई मुझे बता देगा क्या? जल्दी से आप मुझे बताएंगे क्या? अरे जल्दी से मुझे हाइब्रिडाइजेशन बता दो इसकी, <laughs> दोनों की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है। देखिए इसमें क्या है, इसमें सभी इलेक्ट्रॉन पेयर्ड है तो एस वैल्यू जो होगी वो हो जाएगी जीरो और ये हो जाएगी ई एस आर इनएक्टिव। बोलो यार, ये ई एस आर इनएक्टिव हो गई। बोलो यार, इसमें स्पिन वैल्यू नॉन जीरो है यार। अरे बोलो, इसमें स्पिन वैल्यू नॉन जीरो है। अरे स्पिन वैल्यू नॉन जीरो है, क्या है स्पिन वैल्यू? स्पिन वैल्यू क्या है? स्पिन वैल्यू वन है। और स्पिन मल्टीप्लिसिटी की अगर चर्चा करूं तो टू एस प्लस वन, बोलो यार ये आ जाएगी तीन। अरे बोल तो दो, और ये क्या हो जाएगी ई एस आर एक्टिव। बोलो यार, अरे बोल तो दो, ई एस आर एक्टिव। ऐसा ही होगा, अरे ऐसा ही होगा, इसी तरह से चलेगा। मुझे हाइब्रिडाइजेशन बताइए जल्दी से, हाइब्रिडाइजेशन बताइए, हाइब्रिडाइजेशन बताइए। sp2 पुष्कर नारायण किसका बता रहे हैं sp2? दोनों का sp2 है या एक का sp2 sp3 क्या है जल्दी से बताइए। हर्ष जलान, हर्ष जलान सिंगलेट है, ट्रिपलेट, नहीं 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 नहीं, दोनों का बताइए मुझे, क्लियर कीजिए दोनों का, sp2 और sp है। नहीं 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 नहीं, sp2 है या sp, जल्दी बताइए क्या है। सिंगलेट की sp2, triplet special, triplet special मतलब ट्रिपलेट sp। अंकित यादव, बहुत बढ़िया, अंकित यादव आप ही हैं। अंकित यादव ने बिल्कुल सही बताया है, दोनों sp2 होती हैं। अरे दोनों sp2 हैं, ये भी sp2 है और ये भी sp2 है, दोनों ही sp2 हैं। ये कमाल की बात है। अब मुझे एक बात बताइए, स्टेबल ज्यादा कौन सी है? सिंगलेट ज्यादा स्टेबल है, सिंगलेट ज्यादा स्टेबल है या फिर ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल है? स्टेबल कौन है ज्यादा, मुझे एक बात बताइए, कौन सी ज्यादा स्टेबल है, सिंगलेट या ट्रिपलेट? तो होगा क्या, देखिए मैंने जब, मैंने जब इलेक्ट्रॉन भरे थे, इलेक्ट्रॉन भरे थे तो एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन sp2 में, दोनों इलेक्ट्रॉन sp2 में भर दिया और इस पी को खाली छोड़ दिया, इसी तरह से किया था, बोलो यार। और अगर यहां अगर मैं चर्चा करूं तो एक इलेक्ट्रॉन को मैंने sp2 में भरा और एक को पी में भरा, ट्रिपलेट में ऐसे ही था। अरे अभी जो मैंने बनाया था, अभी जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया है, ये जो स्ट्रक्चर मैंने अभी बनाया है यार, ये देखो, ये sp2 है, sp2 ऑर्बिटल है, ये भी sp2 ऑर्बिटल है। बोलो यार, अरे बोल तो दो, बोलो भाई, ये sp2 ऑर्बिटल है, दोनों ही sp2 ऑर्बिटल है, यहाँ sp2 पूरी तरह से भरा है, ये वैकेंट पी है, वैकेंट पी, वैकेंट पी, और ये पार्शली फिल्ड पी, Partially filled P, बोल तो दो, ऐसा ही था? अरे बोलो ऐसा ही था, ऐसा ही था। बताइए ज्यादा स्टेबल कौन, कौन ज्यादा स्टेबल, जल्दी से मुझे बताइए कौन ज्यादा स्टेबल। स्टेबिलिटी डिपेंड और डिफरेंट सिचुएशन, कभी सिंगलेट कभी ट्रिपलेट। मैं तो, मैं तो इस, इसकी बात कर रहा हूं, इसकी बात कर रहा हूं। साइड एटम आपके हाइड्रोजन है, साइड एटम आपके हाइड्रोजन है, बताइए कौन ज्यादा स्टेबल, कौन ज्यादा स्टेबल, सिंगलेट या ट्रिपलेट, जल्दी से बताइए। बिल्कुल पुष्कर नारायण बिल्कुल सही बोला आपने, डिपेंड करता है साइड एटम कैसे है, साइड एटम पे डिपेंड करता है। अभी हम वो भी देखेंगे कि साइड एटम बदलने से कब ज्यादा स्टेबल हो जाएंगे, ट्रिपलेट कब ज्यादा स्टेबल होंगे, वो सब हम लोग समझेंगे। अभी फिर आप इस केस में बताइए सी एच टू सिंगलेट ज्यादा स्टेबल है या फिर सी एच टू ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल है, कौन ज्यादा स्टेबल है, मुझे जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, अरे जल्दी से बताइए। ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल है, जिन्होंने ट्रिपलेट बताया है बिल्कुल सही बताया है, क्योंकि यहां पर, यहां पर मेरी बात ध्यान से सुनना, ये जो एनर्जी गैप है, ये जो एनर्जी गैप है, ये जो एनर्जी गैप है, ये एनर्जी गैप बेहद कम है। This energy gap is very very low than pairing energy. यहां पर पेयरिंग एनर्जी पे की गई है, पेयरिंग एनर्जी पे की गई है, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन को एक ऑर्बिटल में रखोगे तो दोनों के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन होंगे, तो आपको एक एनर्जी लगानी पड़ेगी, एक सिस्टम को एक एनर्जी देनी पड़ेगी उन दोनों इलेक्ट्रॉनों को साथ रखने के लिए, क्योंकि उनके बीच इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सन है, उसे ओवरकम करने के लिए आपको एनर्जी तो खर्च करनी ही पड़ेगी, सप्लाई करनी ही पड़ेगी। तो पेयरिंग एनर्जी एक बात, और दूसरी कमाल की बात और है, यहां पर एक्सचेंज एनर्जी जीरो है, एक्सचेंज एनर्जी, एक्सचेंज एनर्जी नहीं है, नहीं है। लेकिन यहां पर, यहां पर पेयरिंग एनर्जी भी नहीं है। पेयरिंग एनर्जी क्या, पेयरिंग एनर्जी आपको खर्च करनी पड़ेगी, ये सप्लाई करनी पड़ेगी आपको। यहां पर आपको, क्योंकि आपने पेयरिंग करवाई नहीं है तो यहां पेयरिंग एनर्जी आपको नहीं देनी पड़ेगी। और एक्सचेंज एनर्जी के भी फायदे हैं, एक्सचेंज एनर्जी भी है। अरे दो पैरेलल स्पिन के आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं, बोलो यार, एक्सचेंज एनर्जी के फायदे भी हैं और पेयरिंग एनर्जी भी नहीं खर्च करनी पड़ रही, इसलिए ये ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल है। याद करो क्रोमियम वाली वो कंडीशन, क्रोमियम के electronic configuration four S two, four S two, three D four, ये ना रहकर, ये ना रहकर ये three D five four S one बन जाता था, क्योंकि यहां पर आप कहते थे, यहां पे आप कहते थे यहां पर पेयरिंग एनर्जी भी खर्च करनी पड़ रही है, पेयरिंग एनर्जी भी, और पैरेलल स्पिन के भी कम है, यहां पर पेयरिंग एनर्जी भी नहीं खर्च करनी पड़ रही, और पैरेलल स्पिन के क्योंकि थ्री डी और फोर एस के बीच गैप बेहद कम है, तो यहां पर आप ये आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं और एक्सचेंज एनर्जी के फायदे भी थे। वैसे ही यहां पर भी ये गैप बेहद कम है, एक्सचेंज एनर्जी के फायदे भी हैं और पेयरिंग एनर्जी भी नहीं देनी पड़ रही, इसलिए ये ट्रिपलेट बहुत ज्यादा स्टेबल है, कमाल ही स्टेबल है। इतना तो आपने ऑर्गेनिक में पढ़ रखा है, ये तो मैंने वैसे बता दिया। चलिए आगे, अब मुझे बताइए, मुझे बताइए, ये तो था, अगर मैं इस तरह से बात करूं, इस तरह से बात करूं, अरे इस तरह से बात करूं, ट्रिपलेट और सिंगलेट, सिंगलेट। बताइए कौन ज्यादा स्टेबल? ट्रिपलेट। ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल, ये समझ में आया। लेकिन मुझे बताइए, अगर मैं, अगर मैं इस H को हटा के, इस H को हटा के कोई साइड एटम ऑक्सीजन टाइप ले आऊं, कोई ऑक्सीजन टाइप ले आऊं, तो फिर ऐसे केस में क्या होगा? सिंगलेट ज्यादा स्टेबल होगी या ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल होगी? कौन सी ज्यादा स्टेबल? ऐसे केसेस में जब साइड एटम पर लोन पेयर होते हैं, इस केस में क्या होगा? देखिए देखिए देखिए, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, अरे मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। देखिए अभी मैंने बोला ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल है, ट्रिपलेट ज्यादा स्टेबल है, तो ट्रिपलेट आप इसे ऐसे पड़े रहने दीजिए, ट्रिपलेट है, ठीक है। जैसे ही यहां पर, यहां पर, जैसे ही यहां पर ये जो साइड एटम है इस पर लोन पेयर होंगे, इस पर लोन पेयर होंगे, तो यहां से एक बात हमें समझ में आती है, अगर मैं इस इलेक्ट्रॉन को उठाऊं, इस इलेक्ट्रॉन को उठाऊं और इसको यहां शिफ्ट कर दूं, तो यहां पर मुझे क्या करना पड़ रहा था? ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना पड़ रहा था? Pairing energy, pairing energy supply करनी पड़ रही थी, पेयरिंग एनर्जी सप्लाई करनी पड़ रही थी, और मैं कह रहा था कि पेयरिंग एनर्जी बहुत ज्यादा है इसलिए मैं उसे सप्लाई नहीं कर सकता, ऐसा ही कह रहा था। बोलो यार, अरे अभी तक मैं ऐसा ही कह रहा था, मैं कह रहा था सिंगलेट अनस्टेबल है क्योंकि सिंगलेट में मेरे को पेयरिंग एनर्जी इसको खर्च करना पड़ता है और ये मैं कर नहीं सकता। इन दोनों के बीच में जो ऑर्बिटल एनर्जी डिफरेंस है वो बेहद कम है, इसलिए एक इलेक्ट्रॉन यहां पड़ा रहता है, एक यहां पड़ा रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो था, ये तो तब था जब यहां हाइड्रोजन था और इस तरह की एक एडिशनल इंटरेक्शन की कोई संभावना थी ही नहीं। लेकिन सोचो अगर साइड एटम पर एक lone pair containing species hetero atom कोई आ जाए जो कि, जो कि इंटरेक्ट कर सकता है इस, इस प्योर पी ऑर्बिटल से, तो फिर क्या होगा? अब कमाल हो जाएगा, अब गजब ही हो जाएगा। अब दरअसल क्या होगा, ये कहता है ये जो लोन पेयर है ना, ये लोन पेयर, ये लोन पेयर कहता है, ये लोन पेयर कहता है, ये जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर कहता है देख ऐसा कर, ऐसा कर, ये इस इलेक्ट्रॉन को कहता है, ये लोन पेयर इस इलेक्ट्रॉन को कहता है ऐसा कर, तू उठ के यहां चला जा। तो ये मना करता है नहीं नहीं नहीं, मेरे को पेयरिंग एनर्जी भी तो लेनी पड़ेगी, फिर मेरे, फिर मेरे पे पेयरिंग एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी, यहां तो बहुत ज्यादा रिपल्सन है, पेयरिंग एनर्जी और चाहिए मुझे। तो ये कहता है कोई दिक्कत नहीं है, जैसे ही तू उठ के यहां जाएगा ना, जैसे तू यहां से यहां जाएगा, तो मैं इस, इस वैकेंट ऑर्बिटल के साथ एडिशनल इंटरेक्शन करके एक पाई बैक बॉन्ड बनाऊंगा, और इस नए बॉन्ड से जो एनर्जी रिलीज होगी, इस नए बॉन्ड से जो एनर्जी रिलीज हुई, दरअसल ये एनर्जी इस पेयरिंग एनर्जी को पे कर जाएगी, दे जाएगी, दे जाएगी, और अब ये पेयरिंग हो जाएंगी। अब ये इलेक्ट्रॉन उठ के यहां आ जाएगा, बोलो यार यहां कुछ नहीं रहेगा, अरे बोलो यहां कुछ नहीं रहेगा, अरे बोलो यहां अब कुछ नहीं रहेगा, यहाँ कुछ नहीं रहेगा, ये वैकेंट रह जाएगा और इनके बीच में ये गुलू गुलू हो जाएगा। और अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में, अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में एक नया बॉन्ड और बनेगा, इस तरह का, इस तरह का एक नया बॉन्ड बनेगा और ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहीं पेयर्ड हो जाएँगे। अब ये बहुत ज्यादा स्टेबल है क्योंकि इस एडिशनल बॉन्ड ने, इस एडिशनल बैक बॉन्डिंग ने, इस बैक बॉन्डिंग इंटरेक्शन ने दरअसल पेयरिंग एनर्जी को पे करवा दिया है। और अब ये सिंगलेट, सिंगलेट डोमिनेट करेंगे। अब ये, ये ट्रिपलेट सिस्टम सिंगलेट में बदल जाएँगे जैसे ही साइड एटम पर लोन पेयर आएगा और एडिशनल इंटरेक्शन की संभावनाएँ जन्म लेंगी, तुरंत वो एडिशनल इंटरेक्शन हो जाएँगी। और ये ट्रिपलेट जो कि पहले बहुत ज्यादा स्टेबल थे, बहुत ज्यादा स्टेबल थे क्योंकि वहाँ पेयरिंग एनर्जी नहीं थी, लेकिन यहाँ एडिशनल इंटरेक्शन नए बॉन्ड बनने से ये पेयरिंग एनर्जी भी मिल जाएँगी और बहुत बहुत जल्दी, बहुत तेजी से ये ट्रिपलेट सिस्टम सिंगलेट में बदल जाएँगे और अब ये सिंगलेट कार्बीन ज्यादा स्टेबल होगी। समझे क्या आप मेरी बात? अरे आप मेरी बात समझे क्या? बताइए, आप मेरी बात समझे क्या? तो मुझे समझाइए, बताइए। ट्रिपलेट, सिंगलेट, बताइए कौन ज्यादा स्टेबल? ये क्यों? क्योंकि इसमें पाई इंटरेक्शन हो रही है। अरे इसमें पाई इंटरेक्शन भी हो रही है जो यहाँ नहीं हो रही। बोलो यार, अरे बोलो, समझे आप मेरी बात? अरे आप मेरी बात समझे क्या? समझे आप मेरी बात? अब मुझे एक और बताइए, बताइए सी एफ टू सिंगलेट ज्यादा स्टेबल है या सी सी एल टू? अच्छा मैं इसको ऐसे ही लिख देता हूं ना भाई, सिंगलेट कौन सा ज्यादा स्टेबल है, कौन सा ज्यादा, जिसमें, जिसमें बैक बॉन्डिंग कमाल की? बोलो यार, ये तो दोनों ही इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कार्बन है, स्टेबल ज्यादा कौन होगा? स्टेबल ज्यादा वो होगा जिनमें बैक बॉन्डिंग गजब की है। और बैक बॉन्डिंग गजब की किसमें? दोनों, दोनों में ही, दोनों में ही हेट्रो एटम दे रहा है, ये दे रहा है कार्बन को, ये कार्बन को दे रहा है, लेकिन ये यहाँ इसके टू पी में टू पी से आ रही है, लेकिन ये यहाँ इसके टू पी में उसके थ्री पी से आ रही है। और आप जानते हैं थ्री पी, थ्री पी के ओवरलैप टू पी से बकवास होते हैं, इसलिए ये कम स्टेबल होगा, ये ज्यादा स्टेबल। अरे बोल तो दो, आया समझ में? जल्दी से बताइए मुझे, आया समझ में क्या? अरे ज्यादा, ज्यादा कौन दे देगा, ज्यादा कौन दे देगा? फ्लोरीन वाला दे देगा। चलिए चलें आगे, चलें आगे, चलें क्या भाई? अरे आगे चलें क्या? मुझे जल्दी से बता दीजिए, आगे चलें क्या? आगे चलें, आगे चलें क्या? आगे चलें, हम्म, आगे चलें क्या भाई? आपको समझ में आया? चलिए आखिरी और लास्ट एप्लीकेशन मैं इसका डिस्कस कर देता हूं, जो कि है बोराजीन।
Borazine systems. बोराजीन दरअसल इनऑर्गेनिक बेंजीन कहलाती है। इनऑर्गेनिक बेंजीन क्यों कहलाती है, उसकी कुछ वजह है। बोराजीन होती क्या है, सबसे पहले बोराजीन के प्रिपरेशन रिएक्शंस हम थोड़ा समझ लेते हैं, बोराजीन क्या है थोड़ा ये समझ लेते हैं, और फिर देखते हैं कि बैक बॉन्डिंग किस तरह से उसमें, किस तरह से बैक बॉन्डिंग उसमें उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को चेंज करती है, ये सब हम लोग सीखेंगे। किस तरह से बैक बॉन्डिंग उसके केमिकल रिएक्शंस को कंट्रोल करती है, ये सब सीखेंगे, और क्या रिजेम्बलेंस है बेंजीन में और बोराजीन में, समझे आप। तो इसको थोड़ा सीखते हैं। लास्ट एप्लीकेशन है बैक बॉन्डिंग का, उसके बाद फिर ब्रिज बॉन्डिंग स्टार्ट करेंगे। बेन बोराजीन की बात करते हैं, ये इनऑर्गेनिक बेंजीन होती है, इनऑर्गेनिक बेंजीन, इसे आप इनऑर्गेनिक बेंजीन भी बोलते हैं। इनऑर्गेनिक बेंजीन क्यों बोल रहा हूं? इनऑर्गेनिक बेंजीन बोलने की साफ-साफ वजह है कि बेंजीन और बोराजीन दोनों की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है ना, इनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज, इन दोनों की फिजिकल प्रॉपर्टीज, बोराजीन और बेंजीन की फिजिकल प्रॉपर्टीज और इनके alkyl substituted derivatives, alkyl substituted, substituted, substituted derivative, इनके अल्काइल सब्स्टिट्यूटेड डेरिवेटिव्स, इनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं, बेंजीन का अल्काइल सब्स्टिट्यूटेड ले लीजिए, बोराजीन का अल्काइल सब्स्टिट्यूटेड ले लीजिए, या फिर ये दोनों ले लीजिए, इनके जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है ना, उनमें कमाल के मैच हैं, उनमें मैच, उनमें सिमिलरिटीज गजब की हैं, कमाल सिमिलरिटीज हैं, कमाल की सिमिलरिटीज हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज में कमाल की सिमिलरिटीज हैं, कमाल की सिमिलरिटीज हैं, कमाल की सिमिलरिटीज हैं, इसी वजह से इसे इनऑर्गेनिक बेंजीन बोलते हैं। ठीक है, चलिए प्रिपरेशन कैसे करते हैं इसका पहले प्रिपरेशन समझाता हूं, फिर फिजिकल प्रॉपर्टीज का कंपैरिजन करेंगे, किस तरह से बोराजीन की फिजिकल प्रॉपर्टीज बेंजीन से मिलती जुलती हैं, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज मिलती जुलती हैं, और फिर देखेंगे कि इनकी बहुत सी केमिकल प्रॉपर्टीज जो मिलती जुलती नहीं है वो कैसे नहीं मिलती जुलती है, क्या वजह है उसकी, और किस वजह से इसे मिसनोमर भी कहा जाता है, क्या वजह है उसे समझेंगे। लेकिन पहले समझते हैं, पहले समझते हैं इसकी preparation. Preparation, P R E, preparation of borazine. कुछ दो तीन रिएक्शन है ये, पक्का आप इन्हें याद कर लेना। प्रिपरेटरी रिएक्शन पक्का पूछ सकता है क्योंकि बोराजीन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अपने आप में इनऑर्गेनिक बेंजीन है। देखो जो बेंजीन है, बेंजीन, बेंजीन के इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत क्लोज उसके सगे संबंधी, बेहद उसके सगे संबंधी या फिर बंधु भाई इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में या तो बोराजीन है या फिर ट्राइमेरिक ट्राइमेरिक साइक्लोफॉस्फाजीन है, फॉस P H O S P H A Z E N E. मैं कह रहा हूं इसके जो सगे संबंधी बेंजीन के इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो सगे संबंधी सबसे जो उसके बेहद करीब हैं, मिलते जुलते हैं, या तो वो बोराजीन है या फिर वो ट्राइमेरिक साइक्लोफॉस्फाजीन है। ये आप समझ लेना, ये मान लेना इस बात को। अब मैं चर्चा कर रहा हूं कैसे बनता है। तो आप सबसे पहले क्या कीजिए, अमोनियम क्लोराइड ले लीजिए, अमोनियम क्लोराइड ले लीजिए और सोडियम बोरोहाइड्राइड ले लीजिए, ये ले लीजिए। क्या होगा यहां पर देखिए, अमोनियम है, अमोनिया, अमोनिया, अमोनियम आयन है, तो ये क्या हो जाएगा, प्रोटॉन का सोर्स हो जाएगा यार, प्रोटोनिक सोर्स हो गया। बोलो यार, अरे ये प्रोटोनिक सोर्स हो गया। और अगर यहां चर्चा करूं तो ये बोरेट आयन है, बोलो यार, अरे ये बी एच फोर नेगेटिव है ना भाई, तो ये हाइड्राइड सोर्स हो गया। अरे बोलो, अरे बोल तो दो, ये हाइड्राइड सोर्स हो गया। तो अगर ये प्रोटोनिक सोर्स है, ये हाइड्रिक, हाइड्रिडिक सोर्स है, तो इन दोनों में आपस में एक H पॉजिटिव H नेगेटिव निकल के आपस में कंबाइन कर जाएंगे और H2 रिलीज हो जाएगी। बोलो यार, अरे H2 रिलीज हो गई। और अगर इसने H नेगेटिव दे दिया तो यहां पर ये बोरेट के फॉर्म में था, अरे बोलो ये बोरेट के फॉर्म में था ना यार, अरे ये बोरेट के फॉर्म में था ना भाई, ये बोरेट के फॉर्म में था और ये अमोनियम आयन इस फॉर्म में था। बोलो यार, इसने अगर प्रोटॉन दे दिया, इसने अगर प्रोटॉन दे दिया तो ये क्या बन गया, अमोनिया। और अगर इसने हाइड्राइड दे दिया तो ये क्या बन गया, बी एच थ्री। बोलो यार, बोरेन, बोरेन और अमोनिया, बोलो यार। और आप जानते हैं ये क्या है, ये है लेविस एसिड, और ये क्या है, ये है लेविस बेस। बोलो यार, अरे बोल तो दो, बोलो ये क्या है, लेविस बेस। और इन दोनों के बीच में एडक्ट बन सकता है, अरे बोल तो दो, इनके बीच में एडक्ट बन सकता है, यहां से ये सोडियम और यहां से ये क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, बोलो यार। और नीचे ये बन जाएगा adduct, Lewis acid base interaction, बोल तो दो, अरे बोलो, यहां हो जाएगा अमोनिया और ये हो जाएगा बी एच थ्री। ये बना ये अडक्ट। जैसे आप इसे हीट करेंगे, जैसे ही आप इसे हीट करेंगे तो आपके पास आ जाएगा बोराजीन, जिसे आप कहते हैं N H B N H, इस तरह का। बोलो भाई, अरे बोलो, बोल तो दो, ये आ जाएगा। समझे आप? अरे आप समझे क्या? टाइम हो गया अब, अरे अभी नहीं हुआ है, छह बजे क्लास है हमारी सर, छह बजे क्लास हमारी। अरे पाँच मिनट और रुक जाना, प्रिपरेटरी रिएक्शन तो करवा दूं, उसके बाद चले जाना, ठीक है। ये हो गया, ये एक तरीका हो गया, बोलो यार, ये एक तरीका हो गया, एक तरीका ये हो गया। और दूसरा तरीका ये भी आप याद रख लेना, ये भी आप याद रख लेना, ये भी आप याद रख लेना, अरे इसे याद रखना इस तरीके को। अमोनियम क्लोराइड प्रिपरेटरी रिएक्शन बेहद इंपॉर्टेंट है, 420 केल्विन, और ये है क्लोरोबेंजीन, ठीक है, इसे आप याद रख लेना भाई, इसे याद रख लेना। ये क्लोरो सब्सटीट्यूटेड, क्लोरो सब्सटीट्यूटेड बनेगा, क्लोरो सब्सटीट्यूटेड। और इसका आप अगर रिडक्शन करा देंगे सोडियम बोरोहाइड्राइड के साथ, तो यहाँ पर ये जो, ये जो क्लोरीन है ये निकल जाएगी, ये हाइड्रोजन से सब्सटीट्यूट हो जाएगी और ये फिर बन जाएगा बोराजीन। बोलो, ये प्रिपरेटरी रिएक्शन है, इसको पक्का याद रखना, हंड्रेड परसेंट याद रखना इसे। अरे इसे हंड्रेड परसेंट याद रखना, हंड्रेड परसेंट याद रखना इसको। बोलो भाई, इसको हंड्रेड परसेंट याद रखना। आप समझे क्या मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं? अरे आप समझे क्या मेरी बात, आप समझे क्या मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं? ये प्रिपरेटरी रिएक्शन है, इसको नोट कर लेना भाई, प्रिपरेटरी रिएक्शन है, इसको नोट कर लेना। अगर मान लीजिए H की जगह, H की जगह मैं R ले लूं, अरे H की जगह इस तरह से ले लूं, इस तरह से ले लूं, तो फिर यहां क्या होगा, यहां ये H नहीं होगा, इसकी जगह R आ जाएगा। बोलो यार। और यहां पर भी ये H नहीं होगा, इसकी जगह R आ जाएगा। ये सब बातें ध्यान रखना भाई। अगर मैं, अरे सवाल ऐसा हो सकता है इसको ना देकर वो ये दे दे, तो फिर यहां पर जो आपने H जोड़ा था नाइट्रोजन के साथ, जो H जोड़ा हुआ है वो यहीं से तो है। अगर आपने इस, इस, इस H को हटा के R जोड़ दिया तो यहां पे भी R आ जाएगा और यहां पर भी R आ जाएगा। बोलो यार, इस तरह से फिर ये बनेगा। समझे आप मेरी बात? अरे बोल तो दो, समझे आप मेरी बात? अरे आप मेरी बात समझे क्या? बस यहीं तक पढ़ाऊं क्या, या और अगली क्लास में पढ़ाऊं? जल्दी से मुझे बताओ, छोड़ दो अब। सर प्लीज एक बार रिपीट कर दीजिए बोराजीन। क्या रिपीट करना है? कुछ रिपीट करने का नहीं है इसमें। बोराजीन इनऑर्गेनिक बेंजीन है, इनऑर्गेनिक बेंजीन है। इनऑर्गेनिक बेंजीन इसलिए बोलता हूं क्योंकि बहुत सी केमिकल प्रॉपर्टीज, सॉरी बहुत सी फिजिकल प्रॉपर्टीज, सॉरी सॉरी बहुत सी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो हैं बेंजीन की और बोराजीन की मिलती जुलती हैं, इसीलिए हम उसे इनऑर्गेनिक बेंजीन बोल रहे हैं। मैंने इतनी सी बात की है। और फिर उसकी जगह, उसकी जगह उसको हम बनाते कैसे हैं, उसका प्रिपरेटरी रिएक्शन क्या है, बोराजीन कैसे बनती है, वो मैंने दो रिएक्शन लिखवाए हैं। और ये तीसरा उसका तीसरा, ये तीसरा रिएक्शन बन सकता है। अरे तीसरा रिएक्शन बन सकता है सब्सटीट्यूटेड बोराजीन का, सब्सटीट्यूटेड बोराजीन का। फिर वहां पर क्या हो जाएगा, इस अगर, अगर आपने ये ले लिया, इसकी जगह अगर आप, आपने ये ले लिया तो फिर क्या बन जाएगा, फिर ये बन जाएगा। अरे फाइनल प्रोडक्ट पहले तो, पहले तो यही बनेगा और उसके बाद फिर रिडक्शन करने पर ये क्लोरीन इस हाइड्रोजन से हट जाएगा और यहां पर, यहां पर ये, ये बनेगा। बोलो बोलो भाई, ये बातें आप याद रखना। इतनी सी बात जस्ट मैंने की है। बोराजीन कैसी दिखती है वो मैं उसका स्ट्रक्चर आपके सामने बना देता हूं। अगली क्लास में हम इसकी चर्चाएं और करेंगे, इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज और केमिकल प्रॉपर्टीज को ढंग से देखेंगे क्या कहती है ये। यहां देखिए, ये हाइड्रोजन है, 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 वैकेंट ऑर्बिटल है, भरा हुआ लोन पेयर है, वैकेंट ऑर्बिटल है, भरा हुआ लोन पेयर है, वैकेंट ऑर्बिटल है, भरा हुआ लोन पेयर है। बैक बॉन्डिंग्स हो सकती हैं, अगले में चर्चाएं करेंगे किस तरह से बैक बॉन्डिंग करवानी है, किस तरह से बैक बॉन्डिंग करवानी है, किस तरह से बैक बॉन्डिंग करवानी है, कैसे बैक बॉन्डिंग से इसका, इसका इस तरह का स्ट्रक्चर दिखता है।
अगली क्लास में सारा चर्चा करूँगा दोबारा। अरे अगली क्लास में दोबारा बता दूँगा। यहाँ डबल बॉन्ड बनाया, यहाँ डबल बॉन्ड बनाया, यहाँ डबल बॉन्ड बनाया, यहाँ पॉजिटिव लगा दिया, क्योंकि ये, क्योंकि ये, क्योंकि ये दे रहा है। अरे ये पॉजिटिव चार्ज इस पर रियल चार्ज नहीं है, बस केवल ये बता रहा है कि डोनेशन जो हो रही है ना, चार्ज फ्लो जो हो रहा है वो यहाँ से हो रहा है, ये डोनर है, चार्ज का फ्लो यहाँ से हो रहा है, दैट्स इट ओनली. और ये ले रहा है इसलिए नेगेटिव बता दिया, ये दे रहा है, ये ले रहा है, ये दे रहा है, ये ले रहा है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन जोड़ देना, अरे हाइड्रोजन हाइड्रोजन जोड़ देना, ये इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, इतनी ही चर्चा है, अगली क्लास में और चर्चाएँ करेंगे, तब तक आप कोई सवाल है तो आप पूछ लीजिए, मिलते हैं फिर अगली क्लास में। एन डोनेट करेगा sp2 बन जाएगा देन, हाँ बनेगा, sp2 ही बनता है, sp2 ही होता है वो, sp2 ही होता है भाई, sp2 ही होता है, अरे sp2 ही होता है पुनीत कुमार जी, sp2 ही होता है, दोनों लगते हैं भूपेंद्र जी, दोनों लगते हैं। एफ का, एफ का माइनस आई लगता है, कमाल का लगता है, प्लस आर उसका बहुत बकवास लगता है, प्लस आर उसका बेहद बकवास लगता है, ना के बराबर है। इसीलिए बोरोन को शुरुआत में लगता है कि अरे फ्लोरीन है, फ्लोरीन के लोन पेयर को देख, देखते हुए वो खुशी खुशी से जुड़ तो जाता है, लेकिन बाद में उसे समझ में आता है नहीं यार, यार ये दुनिया की सबसे बड़ी गलती मैंने ही कर दी है। इसीलिए जब मैं एक मैं सीक्वेंस और लिखवाऊँगा, अभी मैं लेविस एसिडिटी की एक सीक्वेंस और लिखवाऊँगा जिसमें मैं बोरोन की चर्चाएँ करूँगा, बोरोन के boron B H, B H three, B F three, मतलब B F three, B X three, B X three, B H three और B C H three whole thrice, इन तीनों, इन तीनों का ट्रेंड क्या होता है, इस ये मैं अगले, अगले क्लास में लिखवाऊँगा, तो उसमें आपको सब समझ में आ जाएगा कि बोरोन गया तो था बहुत खुशी से फ्लोरीन से जुड़ने, लेकिन पता चलेगा कि फ्लोरीन ने उसे ही लूट ला, लूट डाला, उसकी ही ले ली उल्टा। आ, गया था वो बहुत आशिकी में गया था, लेकिन उसको कुछ हाथ लगा नहीं वहाँ से, वो दरअसल मोक्स के चक्कर में गया था, ऑक्टेट कंप्लीशन के चक्कर में गया था, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया। मैंने आपको बताया अगर ऑक्टेट कंप्लीशन करवाना होगा तो फ्लोरीन को आयनाइज होना पड़ेगा, और फ्लोरीन तो खैर फ्लोरीन ना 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 हो ही नहीं सकता ऐसा। क्लास में हूँ, आ रहा हूँ बस, ठीक है, मिलते हैं। हर्ष जलान, मानसी, हाँ अरे इन्वर्जन हो रहा है, जो भी हो रहा है वो सब होता है, हम उन सब चक्करों में नहीं पड़ेंगे। मैं तो आपको बता रहा हूँ लोन पेयर की अवेलेबिलिटीज किस तरह से कम हो जाती हैं बैक बॉन्डिंग से, और उसके डोनेटिंग टेंडेंसीज किस तरह से कम हो जाती हैं, हम केवल यही देख रहे हैं। बैक बॉन्डिंग से उसकी डोनेटिंग टेंडेंसी कम होती है, वाल्डेन इन्वर्जन से कम होती है। वाल्डेन इन्वर्जन पे अपने को नहीं जाना है, अपने को सिंपल बैक बॉन्डिंग की चर्चा करनी है। बैक बॉन्डिंग की मैंने बात की है कि बैक बॉन्डिंग उसके लेविस बेसिसिटी को किस तरह से घटा रही है और किस तरह से लेविस एसिडिटी को भी बैक बॉन्डिंग घटाती है। हमने केवल उतनी चर्चा की, उतनी ही चर्चा करनी है, क्योंकि मैं एडक्ट की चर्चाएँ कर रहा हूं और एडक्ट में availability of electron on this lone pair of nitrogen वही हमें चेक करना है, और वो कम हो रहा है, वो कम हो रहा है बैक बॉन्डिंग से, और हमारा मेन फोकस बैक बॉन्डिंग है। अभी इन्वर्जन इन्वर्जन पे मत जाइए, नहीं आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ठीक है मानसी, मिलते हैं। हिमांशु, मिलते हैं अगली क्लास में। एमएससी मेरी रामजस कॉलेज से है भाई अभिषेक जी। अदिति, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, है ना। ठीक है, मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबका शुक्रिया।
कितने बजे खत्म होगा?
इसको बंद करना।
छः से साढ़े सात चलेगा, साढ़े सात चलेगा, डेढ़ घंटे की क्लास साढ़े सात कर लो सर। सर
एक सेकंड सर, इधर कौन?
साढ़े सात। सर आपका जो कोई है क्या? आपका कोई चाहिए था तो आप कर लो, मैं इधर कर लेता हूँ।